हेलो बच्चों लोग, कैसे हो आप सब? बढ़िया, मैं भी बहुत बढ़िया। तो स्वागत है आपका PW के इस प्लेटफॉर्म पे एंड PW लेके आया आपके पास Dronacharya marathon for ca intermediate. जी हाँ, और मैं हूं आपकी EIS and SM की फैकल्टी सोनाली मैम। बच्चा पार्टी, आपको मैराथन के लेक्चर्स मिल रहे हैं दिन पर दिन और हम लोग बहुत मेहनत कर रहे हैं दिन रात कि आप तक ये लेक्चर्स जो है, अ, लेके आए। एंड I believe कि अगर आपको इन लेक्चर्स से थोड़ा सा भी बेनिफिट मिल रहा है ना, तो पक्का पक्का आप जो है हमें हमारे तक, हमारे तक इस बात को ज़रूर पहुंचाइएगा कि आपको ये सब लेक्चर्स जो है कितने बेनिफिशियल लग रहे हैं। और इतने से भी बेनिफिशियल अगर लग रहे हो ना, do let us know, it is going to motivate us for providing more and more of the lectures. तो अगर आप हमारे को मोटिवेट करोगे तो हमारे को जैसे मोटिवेशन आएगा हम और सारे लेक्चर्स आपके लिए लेके आएंगे, राइट। सो हम लोगों ने ना अभी तक मैराथन के अंदर, मैं आपको अपनी सब्जेक्ट की बात बताऊं तो हम लोगों ने ना, अ, strategic management के चैप्टर्स कंप्लीट किए हैं और हम जो है EIS में चैप्टर नंबर 2 लेके चालू हुए हैं। चैप्टर नंबर 2 को बेटा जी मैंने दो पार्ट में डिवाइड किया था because you know that very well कि EIS के चैप्टर्स थोड़े लेंदी होते हैं, तो मैंने कहा बच्चों के साथ में क्वालिटी का कॉम्प्रोमाइज तो नहीं करने का। सो, इसीलिए मैंने क्या किया, EIS के हर चैप्टर को दो पार्ट में बाइफर्केट किया हुआ है, part A and part B. हम लोगों ने मैराथन सीरीज में इसी चैप्टर का पार्ट ए पढ़ा था, that is that means chapter number 2 का हमने पार्ट ए पढ़ा था, ठीक है। मेक श्योर कि आपने पार्ट ए जो है देखा हो, do, do watch that part, do watch that part. And आज हम शुरू करने के लिए जा रहे हैं part number B of this chapter, part number B of this chapter. So chapter का नाम है financial and accounting systems and हम लोग पढ़ रहे हैं आज EIS, which is enterprise information and systems. हमारा गाइस ये उद्देश्य रहता है कि आप लोग जो है जितने भी स्टूडेंट्स वहाँ बैठे हुए हैं उन सारे बच्चों को घर बैठे एक अच्छा कॉम्प्रिहेंसिव जो है रिवीजन हो जाए। एंड वाया these marathons हम चाहते हैं कि बच्चा घर बैठ के अपनी तैयारी को जोरों शोरों से कर सके। मैं आपको दावा करती हूँ बेटा इस चीज़ का कि अगर आपने मैराथन्स बहुत अच्छे से कर लिए ना तो I can say that आपका पास होना पक्का है, और बल्कि मैं तो कहती हूँ एग्जम्पशन लाना पक्का है। ई बोले तो EIS and E बोले तो एग्जम्पशन बिल्कुल पक्की है मेरे बच्चों। सो गाइस आज हम लोग करने जा रहे हैं part B of this chapter. हम आधा चैप्टर ऑलरेडी कर चुके हैं, आधा चैप्टर भी बाकी है। जो आज हमारा रेसिडुअल पार्ट है बेटा जी वो भी एग्जाम के लिए काफी इंपॉर्टेंट है। और जो ये नोट्स वगैरह आप देख रहे हैं ना स्क्रीन पर, ये जी हाँ यही नोट्स जो है आपको जो है ये नोट्स।
PW दे रहा है बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट, इसके कोई चार्जेस नहीं है, ठीक है। No charges for lectures and no charges for the notes. आप इन नोट्स को नीचे दिए गए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जो लिंक है उससे डाउनलोड भी कर सकते हैं, या फिर आप PW की ऐप पर जाके वहां पर भी इकट्ठा सारे लेक्चर्स मिलेंगे आपको, इकट्ठे लेक्चर्स के साथ में आप वहां पर भी डाउनलोड कर सकते हैं। तो चॉइस इज ऑल योर्स। मेरा मानना है एंड इवन PW की टीम का मानना ये है कि बच्चा के बच्चे को जब हम नोट्स दे देते हैं ना तो उसकी तैयारी में चार चांद लग जाते हैं, राइट right? तो आप इस चैप्टर को प्रिपेयर कर सकते हैं वाया our notes and इस लेक्चर को देखिएगा इन नोट्स के साथ में। तो सबसे पहले डाउनलोड कर लीजिए, वीडियो को पॉज कीजिए, डाउनलोड कीजिए और उसके बाद में जो है हमारे साथ शुरू हो जाइए for the marathon of EIS and SM from your favourite faculty theory queen Sonali ma'am. चलिए तो शुरू करते हैं गाइस। पार्ट बी में दो चीजें हमें पढ़नी है। सबसे पहला एलिमेंट आता है गाइस बिजनेस प्रोसेस मॉड्यूल्स को, बिजनेस प्रोसेस मॉड्यूल्स। अब मेरी बात ध्यान से सुनिएगा गाइस। चैप्टर नंबर टू में हम लोगों ने एक टॉपिक पढ़ा था which is topic ERP, enterprise resource planning, जिसमें कि हमने बात की थी with respect to the automation of the activities. Now we are going to study about the business process modules, जहां पर कि वो ये कहता है कि देखो बात ऐसी है, बहुत इंडस्ट्रीज में ना बहुत टाइप के बिजनेस होते हैं और उन बिजनेस में बहुत सारे क्या होते हैं, डिपार्टमेंट्स होते हैं, बहुत सारे क्या होते हैं, डिपार्टमेंट्स होते हैं। तो गाइस क्या होता है, एक बिजनेस के अंदर बहुत सारे क्या होते हैं, डिपार्टमेंट्स होते हैं, है ना। सो, जो ये बेटा डिपार्टमेंट्स होते हैं ना, इनको ना हम अपने EIS की भाषा में, अपने IT की भाषा में, आपकी ICI की IT की भाषा में क्या कहते हैं, मॉड्यूल्स। तो क्या कहते हैं, मॉड्यूल्स। तो गाइज हम लोग को क्या करना है, हम लोग को डिफरेंट डिफरेंट वेरियस वेरियस क्या करने हैं, मॉड्यूल्स पढ़ने हैं, राइट। अब बात ऐसी है कि अगर कोई बंदा मैन्युफैक्चरिंग कर रहा है तो उसके मॉड्यूल्स उसके अकॉर्डिंग होंगे, उसके डिपार्टमेंट्स उसके अकॉर्डिंग होंगे। अगर कोई बंदा ट्रेडिंग कर रहा है तो उसको मैन्युफैक्चरिंग मॉड्यूल यानी मैन्युफैक्चरिंग डिपार्टमेंट की जरूरत नहीं है, तो उसके मॉड्यूल्स यानी उसके डिपार्टमेंट उसके अकॉर्डिंग होंगे। जो सर्विस वाला बंदा है उसको स्टॉक के रिलेशन में कोई बात नहीं छेड़नी, इसका मतलब उसके डिपार्टमेंट्स अलग है, उसके मॉड्यूल्स अलग है। तो हम ये कहते हैं आपका जो भी सेक्टर है ना, आपका जो भी सेक्टर है ना, आप उस सेक्टर के बारे में देख लीजिए आप कहाँ लाई करते हैं, सर्विस सेक्टर में लाई करते हैं, मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर में लाई करते हैं, ट्रेडिंग सेक्टर में लाई करते हैं, आप कहाँ लाई करते हैं देख लीजिए। और फिर उसके बाद में उसी के अकॉर्डिंग जो भी आपको डिपार्टमेंट क्रिएट करना है ना, उस डिपार्टमेंट को क्रिएट कर दीजिए, यानी कि उसका मॉड्यूल जो है आप इस्तेमाल कर सकते हैं। तो guys in your syllabus there are these modules. We have one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven.
हमारे पास इतने सारे मॉड्यूल्स हैं बेटा जी, ठीक है। एग्जाम में मैं आपको बता दूं ऑलमोस्ट इनमें से कोई एक मॉड्यूल एग्जाम में आ जाता है। This is examination approach, okay. मैं आपको ये मॉड्यूल्स जो है कराने वाली हूँ और जितने भी मॉड्यूल्स ज़्यादा इंपॉर्टेंट है मैं उसको और भी अच्छे से करवाने वाली हूँ। I think you are getting my point. So सबसे पहला हमारा आता है फाइनेंशियल accounting मॉड्यूल। Uh, मैं, uh, मैं चाहती हूँ कि ये फाइनेंशियल accounting मॉड्यूल में आप एक बात को समझें। किस बात को समझना है आपने कि गाइज, uh, फाइनेंशियल accounting मॉड्यूल एक ऐसा मॉड्यूल है जो हर, हर एक, uh, दूसरे मॉड्यूल को क्या करता है, कनेक्ट करता है, ठीक है। तो क्योंकि ये हर बाकी हर मॉड्यूल को कनेक्ट करता है तो हमारे को क्या करना पड़ेगा, हमारे को ना ये जो मॉड्यूल्स है ना इनको नीचे से ऊपर पढ़ना पड़ेगा ताकि हमारे को ना अच्छी अंडरस्टैंडिंग ऑब्टेन हो जाए how this module connects the other modules. So we'll be starting from the last module which is the CRM module, ठीक है। तो हम जो है CRM मॉड्यूल से चालू करने वाले हैं। आइए CRM module. Okay, so we have now, uh, the very last module which is CRM module. Now CRM stands for Customer Relationship Management. Okay, the point is, ध्यान से मेरी बात सुनिएगा, we have a department where, uh, it is the responsibility of the departmental people, to the responsibility of the module people to you know, you know make the relationship with the, with the clients, with the customers. Now होता क्या है, अब देखो इस डेफिनेशन को याद करने के लिए मैं आपको एक बात समझाती हूँ। देखिए हमारे पास ना तीन तरीके के कस्टमर्स होते हैं। एक हमारा प्रेजेंट कस्टमर, जैसे कि कोई student, present student, right, this is a present customer जो हमसे पढ़ रहा है। एक ऐसा स्टूडेंट जो हमसे पढ़ चुका है, that is a past student जो हमसे पढ़ चुका है। और एक ऐसा बच्चा जो हमसे पढ़ेगा, मान लो फाउंडेशन क्लियर करता है, बाद में मुझसे पढ़ेगा। तो गाइस कस्टमर कितने प्रकार के होते हैं, तीन प्रकार के, पास्ट, प्रेजेंट एंड फ्यूचर। तो हमारे को क्या करना है, इन तीनों के साथ में रिलेशनशिप मेंटेन करनी है। इसके साथ भी, क्यों कि देखो पास्ट कस्टमर है, ये बच्चा तो है किसी और को रेफर कर सकता है। अगर आप मुझसे पढ़ते हैं, मुझसे खुश हैं तो आप किसी और को रेफर कराएंगे। हो सकता है कि आप कोई और तैयारी कर रहे हो, मैं या मैं कोई और सब्जेक्ट पढ़ाती हूँ तब आप मेरे पास आएंगे। तो पास्ट कस्टमर के साथ भी रिलेशनशिप को क्या करना पड़ता है, मैनेज करके चलना पड़ता है। प्रेजेंट कस्टमर के साथ भी रखना पड़ता है, भैया वो चलाना चाहे, एंड फ्यूचर वाले के साथ भी करना पड़ता है ताकि वो हमारे पास आए। सो कस्टमर रिलेशनशिप मॉड्यूल क्या कहता है कि हमारे को अपने, हमारे को अपने प्रेजेंट कस्टमर के साथ भी रिलेशनशिप मैनेज करना है हमारे को, अपने न्यू कस्टमर्स के साथ भी अपने रिलेशनशिप को you know create करना है और हमारे जितने भी पुराने कस्टमर्स हैं उनको भी हमने क्या करना है, विन बैक करना है, यानी कि वो भी हम बार बार जब भी नाम करें वो हमारे पास ही आए। ओके, अब जो इंपॉर्टेंट एलिमेंट आता है वो आता है बेनिफिट्स ऑफ सीआरएम। एग्जाम के लिए very important. There are total five benefits of CRM. The very first benefit is obviously अगर हम कस्टमर पे ध्यान देंगे तो हमारे रिलेशनशिप उनसे क्या होंगे, इंप्रूव हो जाएंगे। हमारे रिलेशनशिप क्या होंगे बेटा जी, इंप्रूव होंगे। जब रिलेशनशिप इंप्रूव होंगे, जब रिलेशनशिप इंप्रूव होंगे तो फिर हमारे पास ये रिवर्स नहीं है, ये रिव्यूज है, तो हमारे कस्टमर के जो क्या है, हमारे कस्टमर के रिव्यूज भी अच्छे हो जाएंगे और इससे क्या होगा, हमारा, हमारी सेल्स बढ़ जाएगी, will be having maximum amount of sales. हमारी कम्युनिकेशन अच्छी हो जाएगी बिकॉज हमें पता चल जाएगा कि कौन से कस्टमर को कैसा सामान चाहिए, हमारा कम्युनिकेशन का लेवल अच्छा हो जाएगा। और इवन हम मार्केटिंग को भी उस प्रकार से कर सकते हैं। अगर हमें पता है कि यार ये कैसा बच्चा है जो फ्यूचर में हमारा स्टूडेंट बन सकता है तो हम वैसे ही मार्केटिंग करेंगे। अगर हमें पता है कि वो हमारा पास्ट कस्टमर है, पास्ट स्टूडेंट है, तो हम उसके साथ वैसी मार्केटिंग करेंगे। तो हमारे रिलेशनशिप अच्छे हो जाते हैं, हमारे कस्टमर से रिव्यूज जो है वो अच्छे बन जाते हैं, हमारी सेलिंग जो है वो इंक्रीज हो जाती है, सेल्स इंक्रीज हो जाती है, यू नो हमारे कम्युनिकेशन जो है वो इंक्रीज हो जाता है और हमारी मार्केटिंग भी ऑप्टिमाइज हो जाती है। तो ये है आपके बेनिफिट्स ऑफ द सीआरएम। चलिए हमारा नेक्स्ट मॉड्यूल है बेटा supply chain module. Supply chain module आपको पता है ना, supply chain module, right. Supply chain आपने सुना है ना, सप्लाई चेन का मतलब क्या होता है? सप्लाई चेन का बेसिकली मतलब होता है कि जहां से बेटा, जहां से सामान आप ला कर क्या करते हैं, उसको आगे जाके बेचते हैं, that is a supply chain. तो सप्लाई चेन मॉड्यूल में एग्जाम के लिए प्रिपेयर करेंगे process of supply chain. Process of supply chain, सबसे पहले सामान लाएंगे, रॉ मटेरियल प्रोक्योरमेंट, उसके बाद में सप्लायर मैनेजमेंट, उस सप्लायर से मैनेजमेंट करेंगे, हाँ भाई कौन सा बंदा है जिससे हमें सामान लेके आना है, उसके बाद उसकी मैन्युफैक्चरिंग करेंगे, उसके बाद उसको डिस्ट्रीब्यूट करेंगे, सामान बनाएंगे, आउटपुट आ गया हमारे सामने, फिर उसको डिस्ट्रीब्यूट करेंगे, क्या करेंगे, डिस्ट्रीब्यूट करेंगे। उसके बाद में डिस्ट्रीब्यूशन के बाद वो कहाँ जाएगा, रिटेलर्स के पास जाएगा और फिर रिटेलर्स किसको दे देगा, कंज्यूमर्स को दे देगा। आई होप कि सप्लाई चेन मॉड्यूल तो बहुत ही आसान है। This you can be, uh, you can easily do in your, uh, no, uh, from your books, from your copies. चलिए अब बात करते हैं बेटा हम हमारे नेक्स्ट मॉड्यूल की, which is PM module. PM module, PM का मतलब होता है बेटा plant maintenance module. Plant maintenance module, plant maintenance module, plant maintenance module. एक सेकेंड।
ये हो गया हमारा प्लांट मेंटेनेंस मॉड्यूल। तो गाइस एक बात मुझे बताओ, जब आप you know कोई काम करते हैं, आप क्या लगाते हो वहां पर? प्लांट एंड मशीनरी लगाते हो ताकि आपका वो काम क्या हो सके, प्रोसेसिंग जो है वो हो सके ना। आप मुझे एक बात बताओ, अगर आपका जो प्लांट है अगर वो रेडी नहीं होगा, अगर वो जो प्लांट है वो रेडी नहीं होगा तो क्या आप प्रोडक्ट बना पाएंगे? क्या आप प्रोडक्ट मैन्युफैक्चर कर पाएंगे? नहीं। यानी कि अगर हमारे को सही प्रोडक्ट सही टाइम पर, सही सही टाइम पर सही लोगों तक पहुंचाना है तो हमारे को क्या करना पड़ेगा, अपने प्लांट को मेंटेन करना पड़ेगा टाइम टू टाइम। अब इसमें देखो क्या है, मेंटेन करने के लिए हमारे को ये प्रोसेस जो है अपनाना पड़ेगा। उसने बोला कि हर बार क्या करो, हर बार जब आप बेटा आपकी बारी आए ना प्लांट को मेंटेन करने की, आप इस प्रोसेस को जो है लगाओ एंड आपकी जो you know जो भी प्लांट होगा वो अच्छे से मैनेज होगा और आप अच्छे से काम कर पाएंगे। ठीक है, तो सबसे पहले ध्यान से मेरी बात सुनो। मैं आपको ना चाहती हूँ कि आप इसको सोचो ऐसे, आपके घर में ना एसी है, अब देखो गर्मियाँ आ रही है, अगर एसी अच्छे से काम नहीं करेगा तो लिटरली बताओ कि आपको बहुत पसीने आएंगे, आप अच्छे से पढ़ाई नहीं कर पाओगे। अगर पंखा नहीं चलेगा तो और भी नहीं कर पाएंगे पढ़ाई लिखाई, काम अच्छे से नहीं होगा। तो गाइस इसका मतलब ये है कि कहीं ना कहीं ये जो चीज़ें हैं इनको मेंटेन करते रहने से आपका काम आसान हो जाता है, आपका काम आसान हो जाता है। सो सिमिलरली कंपनी को अगर अपना काम आसान करना है तो उसको भी क्या करना पड़ेगा, टाइम टू टाइम इसको मैनेज करना पड़ेगा, राइट नाउ अगर कंपनी इसको मैनेज करना चाहती है तो उसको इस फील्ड में धुरंधर बनना पड़ेगा, यानी कि उसको हर चीज़ के बारे में पहले तो इन्फॉर्मेशन होनी चाहिए। मैं आपको एग्जाम्पल के बारे में समझाती हूँ, एग्जाम्पल से समझाती हूँ। क्या हुआ कि मेरे घर में एसी लगा हुआ है और वहां पर ना एसी खराब हो जाता है, एक पॉइंट ऑफ टाइम आता है एसी खराब हो जाता है। मैं एसी वाले भैया को बुलाती हूँ, मैकेनिक को बुलाती हूँ, अब वो मुझे पता है क्या बोलते हैं, मैम इसका ना ये भी खराब है कि चेंज कर दीजिए, मैम इसका ना ये भी खराब है इसको चेंज कर दीजिए। ले दे के उस एसी वाले ने मेरे को मेरे से अप्रॉक्सीमेटली छः हज़ार रुपये चार्ज कर लिया। अब एक बात मुझे बताओ, अगर मुझे पता होता कि यार ये बंदा जो पैसे रिपेयरिंग के मांग रहा है वो वर्ती नहीं है, अगर मुझे पता होता कि जो ये पार्ट मशीन का पार्ट जो ये लगा रहा है मेरे एसी के अंदर, ये ऑलरेडी मेरे मशीन में नया ही है, या फिर मैं कहूँ कि उसने चेंज ही नहीं किया, तो एक बात बताओ, अगर मुझे इन सब चीज़ों की इन्फॉर्मेशन होगी तो क्या कोई आदमी मुझे ठग सकता है? नहीं। सिमिलरली अगर ये सारी बातें ऑर्गेनाइजेशन को पता होंगी तो ऑर्गेनाइजेशन को प्लांट मेंटेनेंस करने में आसानी रहेगी। इसीलिए वो मैंने आपको इस प्रोसेस को डिवाइड करा है ग्रुप्स के अंदर। सबसे फर्स्ट कैटेगरी में आता है कि आपको इन्फॉर्मेशन होनी चाहिए। किस बात की इन्फॉर्मेशन होनी चाहिए? कि आपके पास कितनी मशीन्स हैं, आपके पास कितनी मशीन्स हैं और उन मशीन्स में कौन कौन से पार्ट्स लगे हुए हैं, उन मशीन में कौन कौन से पार्ट्स लगे हुए हैं।
राइट। अब इस चीज को अकाउंट फॉर करने के लिए आप क्या करोगे, अकाउंट फॉर करोगे। So point two is account for, first point is information, second is account for करोगे। इसके लिए आप क्या बनाओगे, मास्टर डेटा बनाओगे। किसका, इक्विपमेंट का। कितने सारे इक्विपमेंट आपके पास है इसका मास्टर डेटा बनाओगे और प्लांट का मास्टर डेटा बनाओगे। कि आप, हो सकता है ना कि आपकी कंपनी के पास मोर देन वन प्लांट हो, एक प्लांट नॉर्दर्न इंडिया में हो, एक प्लांट सदर्न इंडिया में हो, तो आप क्या बनाओगे, इसका मास्टर डेटा बनाओगे और एक बनाओगे आप इसका नॉन मास्टर डेटा। ये हो गया आपका मास्टर डेटा, ये हो गया आपका नॉन मास्टर डेटा। यानी कि यानी कि आप ये बनाओगे, इस शीट को प्रिपेयर करोगे कि जब आपने इसके ऊपर रिपेयरिंग करी तो आपने इसके ऊपर कितना खर्चा किया, ठीक है, और आपने अगर इसका पार्ट बदला उसका कितना खर्चा आया, एक्सेट्रा एक्सेट्रा। इसकी क्या बनाओगे आप, शीट बनाओगे, यानी कि नॉन मास्टर डेटा को फ्रेम करोगे और ईयरली प्लांट मेंटेनेंस शेड्यूल जो है वो डालोगे। जैसे कि आप अपने, अ, प्ला-, आप अपने सिस्टम में प्लांट को डेप्रिशिएट करते हैं ना, इक्विपमेंट्स को डेप्रिशिएट करते हैं ना, सिमिलरली वे में आप एक शेड्यूल बनाएंगे कि इस टाइम पे, इस, इस टाइम पे जो है हमारे को इस प्लांट को क्या करना है, मेंटेन करना है, तो उसकी जो सर्विस है वो क्या हो जाती है, ड्यू हो जाती है। तो इस शेड्यूल को भी आपको बनाना है और ऑन that particular schedule आपको क्या करना है, आपको, अ, अपने प्लांट को, अ, ईयरली या क्वार्टरली या सेमी एनुअली क्या करना है, उसको रिपेयर करना है। अगर अच्छी मशीन रहेगी तो काम अच्छे से हो जाएगा। सो I believe कि आपको प्ला-, प्लांट मेंटेनेंस मॉड्यूल समझ में आया होगा। चलिए आगे चलते हैं। क्वालिटी मैनेजमेंट मॉड्यूल, बेटा ये एक एकमात्र ऐसा मॉड्यूल है जो कि मुझे से लगता है कि बच्चे को समझने में दिक्कत तो होती है, बट, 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 अ, देखा जाए तो बहुत ही आसान है एग्जामिनेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से। It is very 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 easy. Okay, सुनेंगे मेरी बात ध्यान से। क्वालिटी मैनेजमेंट मॉड्यूल यानी कि एक ऐसा डिपार्टमेंट जो कि क्वालिटी को क्या करता है, इन्हांस करने की कोशिश करता है, क्वालिटी को मैनेज करने की कोशिश करता है। गाइस the point is, ये है मिस्टर ए, ये है मिस्टर ए एंड ये है मिस्टर बी, ये है मिस्टर ए एंड ये है मिस्टर बी। मिस्टर ए के लिए क्वालिटी का लेवल एक्स हो सकता है और मिस्टर बी के लिए क्वालिटी का लेवल वाई हो सकता है। अगर दोनों जन दूध पी रहे हों, ये दूध है बेटा, तो ये दोनों जन अगर दूध पी रहे हों तो ये दोनों जन जब दूध पी रहे हैं तो क्या हो सकता है, यहाँ पर ए कह सकता है wow what a great quality, कितना अच्छा, अच्छी क्वालिटी का दूध है, और वहीं बी कह सकता है कि अरे तुझे ये अच्छा लग रहा है, इससे अच्छा तो मेरे गांव में मिल जाता है। सो that means कि क्वालिटी को लेके एक बात है कि क्वालिटी इज डिपेंडेंट, यानी कि क्वालिटी जो होती है वो अलग-अलग होती है अलग-अलग लोगों के लिए, अलग-अलग डिपार्टमेंट्स के लिए, राइट। तो the main point here is कि अगर आप क्वालिटी मैनेज करते हो तो सबसे पहले तो आपको ये निर्धारित करना पड़ेगा कि आपके ऑर्गेनाइजेशन के लिए क्वालिटी का मतलब क्या होता है, तभी तो ऑर्गेनाइजेशन उस क्वालिटी को अचीव कर पाएगी। अब गाइज आप देखिए, आप जो है कपड़े पहनते होंगे, ज़ारा के पहनते होंगे, ज़ारा के कपड़े, ठीक है, ज़ारा और क्या होता है वो ब्रांड एच एन एम, इस सब के कपड़े आप पहनते होंगे पक्का पक्का। तो गाइज जो ये ब्रांड्स हैं, ये ब्रांड्स होते हैं जब कपड़े बनाते हैं, तो जब ये कपड़े बनाते हैं तो इन्होंने क्या बनाया अपने कि भैया हम अगर कपड़े बनाते हैं तो हमारे को ना इस वाले, इस वाले स्टैंडर्ड को फॉलो करना पड़ेगा, यानी कि हमारे कपड़ों में क्या होना चाहिए, ये लेवल की क्वालिटी होनी चाहिए। अगर इस कपड़े के अंदर बटन लग रहा है यहाँ पर, यहाँ लगना चाहिए मान लो, और वो बटन यहाँ की जगह कहाँ लग जाता है, ये बटन यहाँ की जगह यहाँ लग जाता है, तो क्या ये कपड़ा रिजेक्ट होगा या एक्सेप्ट होगा? ये वाली बात ज़ारा को डिसाइड करनी पड़ेगी। और ज़ारा का कौन सा डिपार्टमेंट डिसाइड करेगा? क्वालिटी मैनेजमेंट मॉड्यूल, कि एक्सेप्ट होगा या रिजेक्ट होगा। सो, सबसे पहले क्वालिटी की बात करते हैं तो क्वालिटी को क्या करना पड़ता है, सेट करना पड़ता है, और उसी के लिए क्या करते हैं फिर हम प्लानिंग करते हैं और उसी को फिर हम अचीव करते हैं। अगर मान लो आपने सेट करने के बाद में ये, ये क्वालिटी का प्रोजेक्ट जो आपका बेंचमार्क था, जो आपका स्टैंडर्ड था, अगर आपने उसी वाली, वही वाली टी शर्ट बना दी तो ओके है, नहीं बनाई जैसे कि ये, अगर ये नहीं, अगर ये टी शर्ट स्टैंडर्ड्स के अकॉर्डिंग नहीं है तो क्या करेंगे, ये वापस से जाएगा, वापस से जाएगा, कहाँ जाएगा, डिपार्टमेंट के अंदर। और डिपार्टमेंट क्या कहेगा कि देखो क्या हम इसको रेक्टिफाई कर सकते हैं, क्या हम अपनी गलती रेक्टिफाई कर सकते हैं, इस क्वालिटी को इम्प्रूव कर सकते हैं, चेंज कर सकते हैं चीज़ों को। अगर हाँ तो ठीक है चेंज, और अगर ना तो ये कहाँ पहुंचेगा बेटा, ये कहाँ चला जाएगा बेटा, ये चला जाएगा सरोजनी नगर में, और वहीं पर ये कपड़ा आपको मिल जाएगा मात्र दो सौ रुपए में। Is that clear? तो ये है हमारा quality management module. I hope कि आपको समझ में आ गया होगा। And now we are going to read it from the notes. सबसे पहले उसने क्या किया, standards are set for the quality management, यानी कि स्टैंडर्ड को सेट करो। सबसे पहले स्टैंडर्ड सेट करो कि आपके लिए क्वालिटी का मतलब क्या है। उसके बाद उसको क्या करो, मीट करो। और मीट करने के लिए, मीट करने के लिए क्या बनाओ, एक प्लान बनाओ, क्वालिटी मैनेजमेंट प्लान बनाओ। उसके बाद जब आपने प्लान बना लिया, अब डिफाइन करो कि आप उसको मेजर कैसे करोगे, how you are going to access the the quality. आप कैसे असेस करोगे? जैसे मैं आपको बताती हूँ, कंट्री डिलाइट है ना, अब कंट्री डिलाइट वालों ने दूध वगैरह चालू जब किया तो उन लोगों ने एक मशीन सी दी कि आप ली, आप जो है इस, इसे टेस्ट करके देखिए हमारे दूध की क्वालिटी कितनी अच्छी है, राइट। सो इन लोगों को भी क्या करना पड़ेगा, क्राइटेरिया बताना पड़ेगा मेजरमेंट का कि किस हिसाब से मेजर करके बताएंगे कि क्वालिटी प्रोडक्ट है या नहीं। उसके बाद में उन्होंने बोला take actions, measure the quality. आपने मेजर कर ली क्वालिटी। अगर आपको लगता है कि कोई इशू है, कोई इशू है, कोई अगर आपको लगता है कि कोई इम्प्रूवमेंट्स चाहिए या कोई चेंजेस अगर आपको चाहिए तो क्या कर दीजिए, रिक्वेस्ट सेंड कर दीजिए कि भैया थोड़ा ये चेंज कर दीजिए। और अगर वो चीज़ जो है चेंज हो जाती है तो ओके, और नहीं चेंज होती है तो रिजेक्ट हो जाएगा। और फिर उसके बाद में आप जो हैं, आप जो है इस बात की रिपोर्ट लिखिए कि भाई हमने इतने नंबर ऑफ, अ, मतलब टी शर्ट्स बनाई थी जिसमें से कि ये नंबर ऑफ टी शर्ट्स जो है क्वालिटी के हर एक लेवल को क्या करती है, हर एक लेवल को क्रॉस करती हुई जाती है। तो quality checks is implemented the multiple points. जैसे दूध को भी ना हर तीन चार, अ, टाइम पे चेक किया जाता है, मल्टीपल पॉइंट पे चेक किया जाता है। तो ज़ारा की एक शर्ट एक, एक पॉइंट पे चेक नहीं होती है, मल्टीपल पॉइंट पे चेक होती है। और, अ, जैसे कि एग्जाम्पल, अ, रॉ मटेरियल जो है यानी कि कपड़ा जो है वो अच्छी क्वालिटी का आया कि नहीं आया, स्टिचिंग की जो क्वालिटी वो अच्छी रही या नहीं रही, कटिंग प्रॉपर हुई कि नहीं हुई, तो मल्टीपल पॉइंट्स पे क्या होता है, क्वालिटी की चेकिंग होती है। सो I believe कि आपको क्वालिटी मैनेजमेंट मॉड्यूल समझ में आया होगा, राइट। अब चलते हैं क्वालिटी मैनेजमेंट मॉड्यूल के एलिमेंट्स को लेके। तो हमने बोला हम इसके क्या है, चार elements, there are four elements in the quality management module. Quality की प्लानिंग करो, क्वालिटी की प्लानिंग करो, उसके ऊपर कंट्रोल्स लगाओ, उसके बाद ये बोलो कि हाँ भाई हम इस लेवल की क्वालिटी को अचीव करेंगे, एश्योरेंस दे दो। And you know what, quality जो होती है ना वो हमेशा ना डेल्टा होती है। डेल्टा क्यों होती है, देखो सुनो मेरी बात ध्यान से। मैं ना, आ, मैं let's suppose कि आज ना मैं, आ, let's suppose मैं आज एक बुक लिखती हूँ, साल भर बाद ना मुझे ऐसा लगता है यार नहीं यार इस बुक के अंदर तो ये भी दे सकती हूँ मैं बच्चों को, अरे इस बुक के अंदर तो मैं ये भी दे सकती हूँ बच्चों को, अरे इस बुक के अंदर तो मैं ये भी दे सकती हूँ बच्चों को। तो क्या होता है, क्वालिटी जो होती है ना कभी स्टेगनेंट नहीं होती है, ये क्या होती है हमेशा बदलती रहती है, इंप्रूव होती रहती है, हम अच्छी चीज़ें करते रहते हैं। आज आप घर बैठे इतनी अच्छी क्वालिटी में इस वीडियो को एंजॉय कर रहे हैं, तो ये क्या है, इंप्रूवमेंट ही है ना। तो टाइम के साथ, वक्त के साथ क्वालिटी क्या हो जाती है, इंप्रूव हो जाती होती रहती है। तो चौथा एलिमेंट है क्वालिटी में इंप्रूवमेंट को लेकर आना। तो क्वालिटी को प्लान करो, क्वालिटी को प्लान करो, उसको कंट्रोल करो, कंट्रोल्स इम्पोज करो, फिर एश्योरेंस दो कि हाँ हम इस लेवल की, अ, क्वालिटी आपको प्लान कर चुके हैं और हमारे ये कंट्रोल्स हैं और हम एश्योर करते हैं कि हम ये लेवल की क्वालिटी आपको देंगे ही देंगे। जैसे मैं आपसे इंश्योर करा रही हूँ कि मैं आपको बहुत अच्छे से पढ़ा रही हूँ, आपका पक्का पक्का अटेम्प्ट जो है निकल जाएगा, इसे कहते हैं एश्योरेंस। और लास्ट इस क्वालिटी को इम्प्रूव करते रहेंगे टाइम टू टाइम। तो ये क्या है, elements of the QM module. QM stands for Quality Management Module.
ओके गाइस, चलिए सो आगे चलते हैं। Next is material management module. Material, you understand material. देखो अब अगर शर्ट बनानी है, वो जो शर्ट थी, अगर आपको वो शर्ट जो है वो शर्ट को बनाना है तो इस शर्ट के लिए आपको क्या चाहिए होगा बेटा? मटेरियल। क्या चाहिए होगा? मटेरियल चाहिए होगा। अब ध्यान से मेरी बात सुनना बेटा, जो प्रोडक्शन डिपार्टमेंट होता है ना, या यू कह लीजिए जो प्रोडक्शन मॉड्यूल है ना, वो तो बेटा प्रोड्यूस करेगा, वो तो क्या करेगा? मैन्युफैक्चर करेगा। वो तो क्या करेगा? मैन्युफैक्चर करेगा। वो तो कहेगा मुझे साफ सामान ला के दे दो, मैं तो मैन्युफैक्चर करूंगा। But we have to manage कि ये बंदे को मटेरियल कैसे मिलेगा। से फॉर एग्जाम्पल मम्मी ने कहा कि बेटा आज तो मेरा मटर पनीर बनाने का मन कर रहा है, जा जाके मटर पनीर के लिए पनीर ला दे। क्या कर दे? पनीर ला दे। तो पनीर लाने का काम जो आप करते हो ना, उस डिपार्टमेंट को हमने बोला मटेरियल मैनेजमेंट मॉड्यूल, जो मटेरियल को क्या करेगा? मैनेज करेगा। ठीक है, अब ध्यान से सुनना। हमने कहा कि भैया कितना पनीर लेके आना है, मम्मी ने कहा टू केजीज पनीर लेके आना है। हमने कहा ठीक है, अब टू केजीज पनीर हमें चाहिए। बच्चा कह रहा है कि मैम मोहल्ले पड़ोस वालों को भी मटर पनीर बनाना है। बेटा मेहमान आ रहे हैं ना घर पर, इसीलिए पनीर थोड़ा ज़्यादा चाहिए। ओके, सो टू केजीज को, टू केजीज जो है हमारे पास में वो पनीर है। और यहाँ पर हमने आ, मम्मी को बोला कि मम्मी मैं दो किलो लेके आऊँ क्या? मम्मी कहती ना बेटा ना, दो किलो लाने की ज़रूरत नहीं है, मेरे पास ऑलरेडी पॉइंट फाइव केजीज है, मेरे पास ऑलरेडी पॉइंट फाइव केजीज है। कितना केजीज है मेरे पास ऑलरेडी? पॉइंट फाइव केजीज है। तो बताओ अब तुम वहां बाजार जाके कितना किलो और लेके आओगे? वन पॉइंट फाइव, समझ रहे हो? तो अब तुम बाजार जाओगे, अब बाजार में तुम्हारे को डिफरेंट डिफरेंट कोटेशंस मिलेंगी। एक कोटेशन तुमको मिली, ए कहता है, ए कहता है कि अगर तुम मुझसे पनीर लेते हो, डेढ़ किलो पनीर अगर तुम मुझसे लेते हो तो मैं तुम्हें डेढ़ सौ रुपये का दूंगा, डेढ़ सौ रुपये का दूंगा। बी कहता है, बी कहता है कि अगर तुम मुझसे, अगर तुम मुझसे पनीर लेते हो तो मैं तुम्हें दो किलो पनीर डेढ़ सौ का दूंगा। कितना? दो किलो पनीर डेढ़ सौ रुपए का। गाइस दो किलो पनीर डेढ़ सौ रुपए के देने को तैयार है ये। ओके, सो दो किलो पनीर डेढ़ सौ रुपए का, <clears throat> जस्ट अ मिनट, दो किलो पनीर डेढ़ सौ रुपए का।
दो किलो पनीर। और अब ये सी के पास जाता है, सी कहता है कि आप मुझसे, आप मुझसे पाँच सौ रुपये में, आप मुझसे पाँच सौ रुपये में टेन के जीज पनीर ले लीजिए। कितने रुपए में? पाँच सौ रुपये में, फाइव हंड्रेड रुपीज़। ये कह रहा है डेढ़ सौ रुपये में मैं आपको दो किलो दूंगा, ये कह रहा है आपको वन पॉइंट फाइव के जी दूंगा, ये आपको पाँच सौ रुपये में टेन के जीज देने को रेडी है। तो अब आप मुझे बताओ कि आप क्या करोगे, आप ये सारे वेंडर्स की जितनी भी कोटेशंस आपको मिली है इनको एनालाइज करोगे और फिर जो बेस्ट होगा वो आप लोगे। बच्चा कह रहा है मैम बी वाला बेस्ट है। देखो बेटा एक बात और बताती हूँ मैं आपको, पनीर का मामला है, क्वालिटी भी तो मैटर करती है, किस क्वालिटी का पनीर चाहिए, क्या पता बी वाले की क्वालिटी अच्छी ना हो, समझ रहे हो, सी वाले का भी सोचना पड़ेगा। दैट मीन्स क्वालिटी को लेके, हर चीज को लेके हमें क्या करना पड़ेगा, सोचना पड़ेगा। एंड फर्दर इवन मान लो मुझे ये डील सबसे अच्छी लग रही है, आज का पनीर भी बहुत अच्छा है, सब कुछ बहुत सही है, बट कंपनी कह रही है कि भैया हमारे पास अभी पाँच सौ रुपये नहीं है, मम्मी ने पाँच सौ रुपये दे के भेजा ही नहीं है, मम्मी ने तो पाँच सौ रुपये दे के भेजा ही नहीं है, हमारे को जो फंड्स एलोकेट हुए हैं उसमें पाँच सौ रुपये अवेलेबल ही नहीं है। तो क्या आप सी वाली डील क्रैक कर लोगे? नहीं कर लोगे। तो मटेरियल मैनेजमेंट मॉड्यूल के अंदर आप क्या करते हो, मटेरियल मैनेजमेंट मॉड्यूल के अंदर आप जो है इन चीज़ों को एनालाइज करते हो और उसके बाद सामान को अवेलेबल कराते हो to the, to the production department. Okay, चलो तो क्या कहता है प्रोसेस मटेरियल मैनेजमेंट मॉड्यूल का, कहता है परचेज रिक्विजिशन ले लो, परचेज रिक्विजिशन ले लो, यानी कि कितना सामान लाऊं, ये किससे पूछ लो, ये परचेज रिक्विजिशन किससे पूछ लो, प्रोडक्शन डिपार्टमेंट से पूछ लो, मम्मी से पूछ लो कितना सामान लाना है। मम्मी ने कहा वन पॉइंट फाइव लाना, मम्मी ने कहा टू के जी लाना है, जिसमें से कि, जिसमें से कि करंट स्टॉक पोजीशन कितना है, पॉइंट फाइव, कितना है, पॉइंट फाइव। तो यानी कि अब हम कितना लेके आएंगे, वन पॉइंट फाइव लेकर आएंगे। उसके बाद हम बाजार गए, हमने क्या किया, कोटेशंस मांगी डिफरेंट वेंडर्स से, उन कोटेशंस को क्या किया, इवैल्यूएट किया, और, और उन कोटेशंस को इवैल्यूएट करके हमने उन सारे कोटेशंस को क्या किया, कंपेयर किया। क्या किया, कंपेयर किया।
हाँ जी गाइस, सो कोटेशन को क्या किया, कंपेयर किया। एंड, एंड पता है कंपेयर करके फिर हमने क्या कर दिया, कंपेयर करके हम लोगों ने क्या कर दिया, हम लोगों ने ऑर्डर को प्लेस कर दिया, परचेज ऑर्डर प्लेस। भैया ये वाला पनीर इतनी क्वांटिटी का ये वाले रेट पर हमको दे दे। फिर उसके बाद हमने क्या किया, मम्मी को जाके वो पनीर हैंड ओवर कर दिया, लो मम्मी लो आपका पनीर। और उसके बाद में उससे इनवॉइस ले लिया और पैसे दे दिए वेंडर को बाद में जाके। आपको पता है ना रियल लाइफ में तो ऐसा होता है ना कि हम, अ, उधार पे माल लेके आते हैं, वो पर्सन अपने अकाउंट में हमारे को क्रेडिटर के रूप में ना खड़ा कर देता है, तो इसीलिए पेमेंट के लिए उसने बाद में बोला। I hope this thing is clear to you, right. चलिए अब आगे चलते हैं with respect to the next module. अब चलते हैं आगे next module. The next module is the production planning module. Production planning module यानी कि प्रोडक्शन क्या कर रहे हैं, प्लान कर रहे हैं। मेरी बात ध्यान से सुनेंगे, आप क्या कर रहे हैं, प्रोडक्शन कर रहे हैं? नहीं बेटा नहीं, क्या कर रहे हैं आप, क्या कर रहे हैं आप, प्लान कर रहे हैं। तो इसके अंदर क्या लिखा है, planning and management of the, of the, of the production. तो उसका प्रोसेस क्या है, कहाँ से सामान आएगा वो देखो, कहाँ से सामान आएगा वो देखो, उसके बाद कन्वर्ट करो, फिनिश गुड्स बनाओ और उसको गोडाउन में भेज दो। इंपॉर्टेंट क्या है एग्जाम के लिए, एलिमेंट्स ऑफ पीपी मॉड्यूल, ये बहुत इंपॉर्टेंट है एग्जाम के लिए। जैसे जैसा मैं बोलूंगी वैसा वैसा आप करोगे, ध्यान से मेरी बात सुनिएगा। सबसे पहली बात, एक बात आपको समझनी है कि यहाँ पर हम प्रोडक्शन नहीं कर रहे बेटा, यहाँ पर हम क्या कर रहे हैं, यहाँ पर हम प्लानिंग कर रहे हैं। तो सबसे पहले हमने क्या किया, हमने प्लान किया। क्या प्लान किया, प्रोडक्ट की कॉस्ट को प्लान किया कि भैया इतना हमारा मटेरियल लग जाएगा, इतनी हमारी लेबर लग जाएगी, तो हमारा जो कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन होगा वो कितना आ जाएगा एंड उसके बेसिस पे हमारी जो कॉस्टिंग होगी प्रोडक्ट की वो कितनी होएगी, कॉस्ट पर यूनिट, यानी कि प्लान कर रहे हैं, कॉस्ट शीट बनाकर प्लान कर रहे हैं। उसके बाद कैपेसिटी प्लानिंग कर रहे हैं। आप मुझे बताओ, आप लोगों ने कॉस्टिंग वगैरह में पढ़ा है ना, the plant is working on 50% capacity, 80% capacity, तो हमारा प्लांट किस कैपेसिटी पे वर्क करेगा ये भी हमें सोचना पड़ेगा। देखो मैंने क्या बोला वर्ड प्लानिंग, क्या हम प्रोडक्शन कर रहे हैं? नहीं, हम अभी प्लानिंग कर रहे हैं। Next is material requirement planning, यानी कि इस प्रोडक्शन को करने के लिए हमको कितनी ज़रूरत होगी मटेरियल की, ये भी हमें प्लान करना है कि लगभग, हाँ लगभग ना इतना सामान लग जाएगा, मटेरियल की रिक्वायरमेंट की प्लानिंग कर रहे हैं। उसके बाद Master master production scheduling, यानी कि आप जो आपने सोचा है प्रोडक्शन, वो उसको आप शेड्यूल कब करेंगे, उसको आप प्रोड्यूस कब करेंगे। आपको पता है जो आप कपड़े आप अभी गर्मी में पहन रहे हो ना, इसकी प्रोडक्शन जो है ना वो होती है समर विंटर्स में, और जो आप सर्दी में कपड़े पहनते हो ना उसकी प्रोडक्शन होती है समर्स में। तो जो प्रोडक्शन का शेड्यूल रहने वाला है वो क्या रहने वाला है, इसके बारे में भी आप प्लान करोगे। डिस्ट्रीब्यूशन रिसोर्स प्लानिंग, यानी कि यानी कि आप जब बना लोगे तो जो उसका डिस्ट्रीब्यूशन होगा वो कहाँ कहाँ रहने वाला है, वो कहाँ कहाँ रहने वाला है, राइट। उसके बाद सेल्स एंड ऑपरेशनल प्लानिंग, यानी कि आपको क्या लगता है कितनी सेल्स आपकी हो जाएगी, आपको क्या लगता है कितनी सेल्स आपकी हो जाएगी। And next is master data, और हम इन सबका क्या बनाएंगे बेसिकली मास्टर डेटा, कि हम किस किस चीज को मास्टर डेटा में इंकॉर्पोरेट करने वाले हैं। So this is about the PP module. ध्यान रखिएगा बेटा, पीपी में पी में P stands for the production and planning is the important word. Planning is the important word. So अगर आप ध्यान रखो इस चैप्टर में, इस पॉइंट में, तो प्लानिंग कर रहे हैं ये लोग, प्रोडक्शन नहीं कर रहे हैं। I guess आपको समझ में आ गया यहाँ तक। चलिए नेक्स्ट है हमारा ह्यूमन रिसोर्स मैनेजमेंट, यानी कि human resource, H R M, human resource, right, human resource. So guys, what is the process of doing the human resource, right? So we have the human resource module. सबसे पहले हम क्या करते हैं, ये तो आपने बचपन में पढ़ा है ना, आपका स्टाफिंग में आपने पढ़ा होगा, स्टाफिंग के अंदर पढ़ा है कि नहीं पढ़ा है, कमेंट करिए फटाफट स्टाफिंग के अंदर। सो गाइस स्टाफिंग में जो आप सारे पॉइंट पढ़ते थे ना, वही सारे पॉइंट यहाँ पर है। क्या कहते हैं, रिक्रूटमेंट करो, हायरिंग करो, उसके बाद उनको ट्रेन करो, डेवलपमेंट, ट्रेनिंग एंड डेवलपमेंट, उनकी परफॉर्मेंस को इवैल्यूएट करो, अच्छी लगे तो प्रमोशन दे दो, नहीं अच्छी लगे तो डिमोशन दे दो, अच्छा काम करे तो और कंपनसेट करो, अच्छा काम करे तो क्या करो, कॉम्पनसेट करो, एंड उसके बाद हैंडलिंग करो पेरोल की, और अदर एक्टिविटीज को क्या करो, अ, क्या करो, अ, अ, अकाउंट फॉर करो। इन लोगों ने कितनी छुट्टी ली, इन लोगों ने कितनी हॉलीडेज मनाई हैं, कितनी एलटीसी ले ली, और एक बंदा पहले असिस्टेंट मैनेजर था, फिर मैनेजर हो गया, हर एक का जो पोजीशन चेंज हुआ है ना, या कोई बंदा डिमोट हुआ है तो उसके बारे में भी क्या करो, अकाउंट फॉर करो। Is that clear? तो एचआरएम तो बहुत ही आसान है, राइट। चलिए आगे चलते हैं, sales and distribution process. Okay, sales and distribution process, यहाँ पर आपको एक चीज देखनी है। क्या देखना है कि यहाँ पर ना <clears throat> आप सामान बना रहे हो, the product is ready, the product is ready.
अब आप क्या कर रहे हो, उसको बेच रहे हो। ध्यान से मेरी बात सुनना, कभी भी आप जो है मोबाइल लेने के लिए गए दुकान पर, तो आप बिल्कुल सेम यही वाला जो है ना, यही वाला जो है ना आप प्रोसेस जो है देखेंगे। तो ये मैंने ना आपको ब्रैकेट में जो है, ये मैंने ब्रैकेट में कर दिया, ये इसकी एक्सप्लेनेशन है और जो प्रोसेस है वो ये रहा ऑन द लेफ्ट. तो this is the distribution, sales and distribution process. Okay, तो सबसे पहले क्या होती है, प्री सेल्स एक्टिविटी। वो आपको ना डेमो करके दिखाता है, देखिए हमारे मोबाइल में ये फीचर्स हैं, ये ऐसे चल जाता है, इससे ऐसे वीडियो बन जाती है, इससे ऐसे ये हो जाता है, वो आपको डेमो करके दिखा रहा है। क्या करके दिखा रहा है, डेमो करके दिखा रहा है। फिर उसके बाद आपने क्या किया, डेमो से खुश होकर आपने क्या किया, हाँ मुझे तो ये वाला मोबाइल फ़ोन चाहिए, मुझे तो ना आईफोन थर्टीन चाहिए। आपने क्या कर दिया, पक्का कर दिया। आपके ऑर्डर को क्या करेगा वो, अब प्रोसेस करेगा। और प्रोसेस करने के लिए कहाँ जाएगा, देखेगा अरे क्या मेरे पास आईफोन थर्टीन का स्टॉक पड़ा है, अगर स्टॉक पड़ा होगा तो ठीक है, नहीं पड़ा होगा तो अरेंज करेगा। उसके बाद जैसे ही अरेंज करके कस्टमर को देगा, तो यहाँ पर इसने कस्टमर को दिया तो कस्टमर के पास वो प्रोडक्ट आ गया, ये अपने बुक्स ऑफ अकाउंट में प्रोडक्ट को ऐड कर देगा और ये जो कंपनी है ये इस प्रोडक्ट को अपने इन्वेंट्री से माइनस कर देगी, यानी कि माइनस कर देगी। डिलीवरी ऑफ गुड्स कस्टमर के पास आ जाएगा, बिलिंग हो जाएगी, कस्टमर के हाथ में आ गया और उसके बाद में कस्टमर से पैसे आ जाएंगे। तो सेल्स एंड डिस्ट्रीब्यूशन प्रोसेस तो बहुत ही आसान है, very important for examination point of view. Heading given है, जो ब्लू कलर में है वो आपका बेटा एक्सप्लेनेशन है, इसको अच्छे से पढ़ लीजिएगा and it will help you to write the content. चलिए आगे चलते हैं। हमने बहुत सारे जो है you know मॉड्यूल कर लिए हैं। ये हमारा है second last module which is the controlling module. Controlling, अब देखो कंट्रोलिंग का मतलब होता है कंट्रोल करना। कंट्रोलिंग का मतलब क्या होता है, कंट्रोल करना। तो बेटा जैसे ये मान लो ये डिपार्टमेंट है, ये कौन सा डिपार्टमेंट है, कंट्रोलिंग मॉड्यूल, ठीक है। ये क्या है, कंट्रोलिंग मॉड्यूल। तो ये पता क्या करता है, ये कहता है देखो अगर मैं ना, देखो ये ना तुम्हारे पापा समझ लो, ठीक है, ये तुम्हारे पापा हैं। अगर तुम्हारे पापा तुम्हारी दो चीज के ऊपर कंट्रोल रख ले, कौन कौन सी चीज, कि एक तो एक तो तुम्हारे पास पैसे कितने आए और एक तुमने कहाँ कितना खर्चा किया, तो क्या कर सकते हैं वो तुम्हारे पे टोटल आई रख सकते हैं कि तुम कहाँ किस रास्ते पे जा रहे हो। सिमिलरली अगर कॉस्टिंग कंट्रोलिंग डिपार्टमेंट कम उस कॉस्टिंग के एलिमेंट पे नजर रख ले, हम्म कॉस्ट ज़्यादा तो नहीं आ रही है, हम्म और रेवेन्यू पे यानी कि बेसिकली प्रॉफिट्स पे।
कि अगर हम इस प्रोडक्ट पे इतना खर्चा कर रहे हैं, if you are putting so much of cost in this product, how much we are getting in return. So revenue का मतलब है in short the amount of the profit the company is earning. तो अगर कंपनी जो है इन दो चीज़ों पे क्या रख ले, कंट्रोल कर ले, यानी कि कॉस्ट भी कंट्रोल कर ले और उसको बता दे कि मिनिमम इतना प्रॉफिट तो मैं एक्सपेक्ट करता हूँ, तो क्या हो जाएगा, पूरा का पूरा डिपार्टमेंट कंट्रोल हो सकता है। ओके, तो इसको पढ़ते हैं। यहाँ पर हमें पढ़ना है features of the controlling module. So we have approximately seven features, इसको भी हम पीछे से पढ़ेंगे। ओके, चलिए। सो, सबसे पहले हम क्या बोल सकते हैं कि भाई मुझे तो ना मुझे तो ना इतना एक सेंटर से प्रॉफिट चाहिए, इतना एक सेंटर से प्रॉफिट चाहिए। तो सेंटर वाइज जो है हम एलोकेशन कर सकते हैं कि कितना प्रॉफिट इस सेंटर से आ रहा है। सेंटर क्या होता है? सेंटर यानी कि जैसे मान लो कि मैं मैं जो हूँ टीचर हूँ और मेरे ना बहुत सारे सेंटर्स हैं, एक नॉर्दर्न दिल्ली में है, एक ईस्टर्न दिल्ली में है, एक वेस्टर्न दिल्ली में है, एक सदर्न दिल्ली में है। तो मैंने क्या बोला कि हर सेंटर से कम से कम इतना प्रॉफिट एंड लॉस तो आना ही चाहिए। So that is profit centre accounting. और पूरी कंपनी से कितना आना चाहिए? पूरी कंपनी से जी मुझे तो इतना आना चाहिए, मेरे को पूरी कंपनी से कितना आना चाहिए, मेरे को पूरी कंपनी से इतना आना चाहिए। तो मैंने ये डिसाइड कर लिया कि पूरी कंपनी से कितना आना चाहिए, मेरे को इतना आना चाहिए। सो गाइज इसका मतलब ये है कि कंपनी को अपने पूरे अपने अपने सेंटर वाइज भी प्रॉफिट को देखना पड़ेगा कि सेंटर वाइज प्रॉफिट कितना आ रहा है, सेंटर वाइज प्रॉफिट कितना आ रहा है। कंपनी को ये भी देखना पड़ेगा कि पूरे कंपनी को प्रॉफिट कितना आ रहा है। सेंटर वाइज प्रॉफिट भी होना चाहिए और कंपनी वाइज प्रॉफिट भी होना चाहिए। क्या इतनी बात आपको समझ आई? चलिए आगे चलते हैं। सेंटर वाइज प्रॉफिट और पूरी कंपनी का प्रॉफिट उसी पर बेस बेटा यहाँ पर आता है। सिमिलरली पॉइंट नंबर टू को देखेंगे, कॉस्ट सेंटर accounting, यानी कि उस एक सेंटर की कॉस्ट कितनी आती है, उस एक सेंटर की कॉस्ट कितनी आती है, उस सेंटर की कॉस्ट कितनी आती है, और उस सेंटर पे रखे हर एक प्रोडक्ट की कॉस्ट कितनी आती है, उस सेंटर पे रखे हर एक प्रोडक्ट की कॉस्ट कितनी आती है। इतनी बात समझ आई? ओवरऑल कॉस्ट तो हम ऐसा नहीं निकाल सकते, बट प्रोडक्ट की कॉस्ट हम निकाल सकते हैं, राइट। नेक्स्ट is next is पूरे पूरे ऑर्गेनाइजेशन में कितना खर्चा हो गया भैया। जिस प्रकार से पूरे ऑर्गेनाइजेशन ने कितना कमाया, उसी प्रकार से पूरे ऑर्गेनाइजेशन में कितना खर्चा हो गया, that is a cost element accounting. उसके बाद में एक्टिविटी बेस्ड accounting, यानी कि यानी कि यानी कि आपको यहाँ पे करना है कि ऐसा कौन सा डिपार्टमेंट था जिसने ज्यादा कॉस्ट इंकर करके कम प्रॉफिट दिया, ऐसा कौन सा डिपार्टमेंट था जिसने कम कॉस्ट करके ज्यादा प्रॉफिट दिया, ऐसा कौन सा डिपार्टमेंट था जिसने कि सेम ही रेशियो रखा, जितना हम सोच रहे थे कि कॉस्टिंग लगेगी उतनी लगी और जितना हम रेवेन्यू एक्सपेक्ट कर रहे थे उतना रेवेन्यू ही हमारे को आया है। That is activity based accounting. And last but not least internal orders, यानी कि आपको ये भी देखना पड़ेगा कि आपके पास ऑर्डर्स कितने आ रहे हैं फॉर that particular product, नहीं तो अगर आपके पास ऑर्डर्स नहीं आएंगे तो आप पैसे कैसे कमाओगे। This is about the features of the controlling model. I believe कि आप लोगों को समझ में आ गया होगा। चलिए आगे चलते हैं। The next और the last module is the financial accounting module. अब ध्यान से मेरी बात सुनो, आपने मटेरियल मैनेजमेंट पढ़ा, आपने सेल्स एंड डिस्ट्रीब्यूशन पढ़ा, आपने प्लांट एंड मेंटेनेंस पढ़ा, बेटा सबके लिए क्या चाहिए आपको? पैसा चाहिए। सबके लिए पैसा लगता है, सबके लिए क्या लगता है? पैसा लगता है। तो इसका मतलब जब आप फाइनेंशियल accounting मॉड्यूल बनाएंगे तो ये सारे बाकी सारे डिपार्टमेंट्स को क्या करेगा? कनेक्ट करेगा। इवन ये क्वेश्चन एग्जाम में भी आ सकता है कि बताइए ऐसा कौन सा मॉड्यूल है जो बाकी सारे डिपार्टमेंट्स को, बाकी सारे मॉड्यूल को क्या करता है? कनेक्ट करता है। तो फाइनेंशियल accounting मॉड्यूल एकमात्र ऐसा मॉड्यूल है जो बाकी सारे के सारे डिपार्टमेंट्स को क्या करता है? कनेक्ट करता है। I think आपको समझ में आ चुका है। चलिए, सो फाइनेंशियल मॉड्यूल को याद करने के लिए मैंने यहाँ पर आपको निमोनिक दे के रखा है क्योंकि ये इंपॉर्टेंट मॉड्यूल है एग्जामिनेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से भी। तो फाइनेंशियल मॉड्यूल का निमोनिक है फाइनेंशियल। मैंने अभी तक जितना कंटेंट आपको पढ़ा है ना उसमें भी मैंने आपको निमोनिक्स वगैरह नहीं दिए, बट मैंने आपको स्टोरी समझा दी, मैंने आपको इरेलीवेंट पोर्शन समझाया कि आप कैसे उसको याद कर सकते हो, राइट। यहाँ पर मैंने आपको निमोनिक के थ्रू कंटेंट याद करने के लिए दिया है। Okay, so now what is F standing from? तो कहता है F में कहता है हम ना फाइनेंशियल डेटा को क्या करते हैं, अपने अंदर इंसर्ट करते हैं और हम अपने डेटा को फ्लो, डेटा के फाइनेंशियल डेटा के फ्लो को ट्रैक करते हैं। उसके बाद हम सारी इंफॉर्मेशन को इंटीग्रेट करते हैं, एक साल में बांधते हैं, एक जगह बांधते हैं। सेल्स वाला भी हमारे से कनेक्टेड रहता है, प्लांट मेंटेनेंस वाला भी हमसे कनेक्टेड रहता है, सबको इकट्ठा करते हैं। उसके बाद हम जब एंट्री करते हैं तो हम वाउचर डालते हैं। टेली के अंदर वाउचर्स होते हैं ना, टेली के अंदर हम वाउचर डालते हैं, हर खर्चे को वाउचर के रूप में डालते हैं। अब ए से अकाउंट्स पेबल, ए से एसेट एंड लायबिलिटी, या तो वो खर्चा जो होता है हमारा अकाउंट्स पेबल रिसीवेबल यानी कि हमारा करंट लायबिलिटी या करंट असेट्स होते हैं, या फिर वो हमारे नॉर्मल असेट्स यानी कि फिक्स एसेट और फिक्स लायबिलिटी होते हैं। हम इन दोनों के ही मास्टर नॉन मास्टर को क्रिएट करते हैं। एन से नेचर ऑफ the taxation, जब भी हम कोई सामान लाते हैं या बेचते हैं तो उस पर इंकर होने वाला टैक्सेशन हम उसको भी अपने वाउचर में एंटर करते हैं। फाइनेंशियल accounting सिस्टम के अंदर हम जितने भी टैक्सेशन होते हैं ना उनको भी इंकॉर्पोरेट करते हैं। हम हर साल का अपना रिकॉर्ड बनाते हैं, हम हर साल का अपना रिकॉर्ड बनाते हैं और, और हम बाकी सारे मॉड्यूल्स को भी क्या करते हैं, इंटीग्रेट करते हैं। और लास्ट बट not least हम लेजर्स की क्रिएशन और accounting में भी हेल्पफुल है। I think so कि आपको फाइनेंशियल accounting मॉड्यूल भी समझ में आ गया होगा। सो गाइज I hope कि आपको जो ये वाला मैराथन है इसमें ये जो पार्ट था टाइप्स ऑफ बिजनेस मॉड्यूल्स, ये आपको समझ में आया होगा। एंड I believe कि आप जब एग्जाम में बैठेंगे तो आपको जितना कंटेंट आपने अभी तक पढ़ा है, हमने ऑलमोस्ट फोर्टी मिनट्स लगाए हैं एंड फोर्टी मिनट्स में हम लोगों ने काफ़ी काफ़ी इन डेप्थ जो है इसको पढ़ा है। ओके, चलिए सो, अब हम पढ़ेंगे the last part of the chapter which is the reporting and the analysis. Okay guys, तो इसमें हमारे को ये छह टॉपिक्स पढ़ने हैं। तो मैं ये बोलती हूँ basically this is part four of the chapter. Part one of the chapter was the topic जिसमें कि हमने वाउचर्स और टाइप्स ऑफ डेटा और ये सब पढ़ा। Part B was in relation to E R P, part B was in relation to E R P and part three is in relation to the business process modules and part D is in relation to the reporting and the analysis. एक काम करते हैं, मैं आपको एक बारी इसको करवा भी देती हूँ विद द फ्लो चार्ट। आइए एक बारी इसको भी कर लेते हैं, ठीक है। चलिए, सो ये देखिए, सो इसमें फोर फ्लो चार्ट्स बनेंगे, मैंने आपसे कहा था, राइट। सो हम लोगों ने फ्लो चार्ट नंबर वन की कर लिया है, जिसमें कि हमने कुछ कॉन्सेप्ट्स पढ़े इन द कंप्यूटराइज इन्वायरमेंट। उसके बाद chapter flow chart number two जो है that was in relation to the E R P. जो फ्लो चार्ट नंबर थ्री था, फ्लो चार्ट नंबर जो थ्री है वो हमने पढ़ा with respect to business process modules, right. And अब हम जो पढ़ने जा रहे हैं that is in relation to the reporting and analysis. Reporting and analysis. तो यहाँ पर हमने कुछ कंप्यूटराइज्ड बेस्ड कॉन्सेप्ट्स पढ़े। यहाँ पर फ्लो चार्ट नंबर टू में आपने ईआरपी पढ़ा, फ्लो चार्ट नंबर थ्री में आपने बिजनेस प्रोसेस के मॉड्यूल्स पढ़े, फ्लो चार्ट नंबर फोर में आप पढ़ोगे reporting and the analysis. I hope कि आपको ना ये पूरा चैप्टर जो मैंने आपको ये फ्लो चार्ट्स देके रखे हैं ना, इससे ना आपको बहुत ही स्क्वीज हो गया होगा और बहुत ही ज्यादा आपको ना समझ आया होगा कि कौन सी चीज कहाँ पर लाई कर रही है, राइट right, चलिए सो वापस चलते हैं अपने कंटेंट के अंदर and let us see let us see कि यहाँ पर जो है हमारे पास इस वाले टॉपिक में क्या क्या हमको पढ़ना है। So in this particular flow chart number four, इस फ्लो चार्ट के अंदर आपको छह चीजें पढ़नी है बेटा, M I S, D A, B I, B R, X B R L and compliances. Okay, M I S का फुल फॉर्म है management management information system, management information system. D A का फुल फॉर्म है डेटा एनालिटिक्स।
data analytics. BI का फुल फॉर्म है बिजनेस इंटेलिजेंस। बीआई का फुल फॉर्म है बिजनेस इंटेलिजेंस। बीआर का फुल फॉर्म है business reporting, business reporting. XBL का फुल फॉर्म है extensible business reporting language. And last is compliances. तो गाइस आपको छह टॉपिक पढ़ने हैं। चलिए इन छह टॉपिक्स को शुरू करने से पहले मैं आपको बताती हूँ कि हम इन टॉपिक्स को कैसे कैसे लेके जाएंगे। सबसे पहले ना हम पढ़ेंगे बेटा एमआईएस। क्या पढ़ेंगे? एमआईएस। उसके बाद हम पढ़ेंगे बीआर, उसके बाद हम पढ़ेंगे एक्सबीआरएल। ये तीनों बेटा एक ग्रुप में हैं, MIS, BR and XBRL। ये तीनों एक ग्रुप के अंदर फॉल करते हैं, ये तीनों एक ग्रुप के अंदर फॉल करते हैं। और उसके बाद हम नेक्स्ट ग्रुप में पढ़ेंगे डी ए एंड बी आई, और उसके बाद फिर हमारे पास कंप्लायंस आएगी। यानी कि जब भी आप पढ़े आप भी ध्यान दें, जो ये आ, सबसे पहला वाला जो बलून है इसमें कि हमारे तीन टॉपिक्स आते हैं, ये आपको एक साथ पढ़ने एग्जाम में, एंड उसके बाद डी ए और बी आई एक साथ पढ़ना है, और लास्ट में आपको कंप्लायंस एक साथ पढ़ना है। ठीक है, चलिए तो शुरू करते हैं विद द एमआईएस। अब एमआईएस क्या चीज़ है समझेंगे ध्यान से। एमआईएस का मतलब information system. Information system word कौन सा है? मैनेजमेंट। यानी कि ऐसा इंफॉर्मेशन सिस्टम जो कि मैनेजमेंट के द्वारा है, जो कि मैनेजमेंट के द्वारा है और बेसिकली मैनेजमेंट के लिए है। It is for the management and by the management. It is for the management and by the management. यानी कि मैनेजमेंट अपने खुद के लिए जब रिपोर्ट्स बनाता है तो उसको क्या कहते हैं? एमआईएस रिपोर्ट। जैसे कि मान लो हमने कहा जरा बताना कितना इन्वेंट्री पड़ा है हमारे लिए, हमारे पास, तो हमने क्या किया, इन्वेंट्री का रिपोर्ट मंगाया। तो इन्वेंट्री रिपोर्ट ने क्या किया, फंक्शनल लेवल से फंक्शनल लेवल से बिजनेस लेवल पे रिपोर्ट दी। सो एक मैनेजमेंट के लेवल ने दूसरे मैनेजमेंट के लेवल को क्या दी, रिपोर्ट दी। So it is by the management and for the management. It is by the management and for the management. अब देखो बात करते हैं रिपोर्ट की। हम ये कहते हैं कि हम कोई भी चीज़ की रिपोर्ट जो होती है वो हमारे को क्या करने में हेल्पफुल होती है। रिपोर्ट हमको डिसीजन लेने में हेल्पफुल होती है। जैसे मान लो आ, आजकल मेरी तबीयत थोड़ी डाउन है, बट मुझे पता ही नहीं चल रहा क्या हो रहा है, तो मैं क्या करूंगी, अब मैं जाऊंगी डॉक्टर के पास। डॉक्टर क्या लिख देगा, आप एक काम कीजिए जरा, आप एक काम कीजिए ब्लड रिपोर्ट ले आइए, एक बार ब्लड चेक करा लीजिए अपना, जो कोई बात होगी जो है ना वो सब रिपोर्ट के अंदर आ जाएगी, क्योंकि रिपोर्ट जो है वो दूध का दूध और पानी का पानी कर देती है, राइट। सो सिमिलरली जो मैनेजमेंट की इंफॉर्मेशन सिस्टम है, जो रिपोर्ट्स है, वो भी, उससे भी क्या होता है, फटाक से मैनेजमेंट क्या ले लेता है, डिसीजन ले लेता है। क्या ले लेता है, फटाक से डिसीजन ले लेता है। अब हम ये कहते हैं कि अगर आप एमआईएस की रिपोर्ट बनाते हो या कोई भी रिपोर्ट बनाते हो, मैं तो कहती हूँ उसको अगर आपको यूजफुल बनाना है तो आपको कुछ कुछ बातों का ध्यान रखना पड़ेगा। यानी कि, यानी कि अगर आपको कोई रिपोर्ट बनानी है जैसे एमआईएस रिपोर्ट, तो आपको कौन कौन सी बातें ध्यान रखनी पड़ेंगी? हमारे को ये चार बातें ध्यान रखनी पड़ेंगी। कौन कौन सी बातें? सबसे पहले हमें कहते हैं वो क्या होना चाहिए, स्ट्रक्चर्ड होनी चाहिए, यानी कि ऐसा ना हो कि चीज़ें उथल पुथल हो। अब ब्लड रिपोर्ट के अंदर भी ये तो है नहीं कि सब चीज़ें उथल पुथल रहती है, एक कॉलम रहता है कि ये यहाँ इस वाले चीज़ों का, ये इस वाली चीज़ों का। आप फाइनेंशियल रिपोर्ट्स बनाते हो तो आप बताते हो ना लायबिलिटी इस तरफ है, असेट इस तरफ है, करंट लायबिलिटीज ये रही, अब कॉन्टिंजेंट लायबिलिटी बैलेंस शीट के बाहर है, दिखाते हो ना, स्ट्रक्चर फॉर्मेट में करते हो ना। अज-, अगर कोई रिपोर्ट में आपको स्ट्रक्चर नहीं मिलेगा, फॉर्मेटिंग नहीं मिलेगी, तो क्या वो रिपोर्ट यूजफुल है? नहीं, तो वो रिपोर्ट यूजफुल नहीं है। सेकंड, जब आप रिपोर्ट बनाओ तो वो रिपोर्ट कैसी बने बेटा, टाइमली बने। मान लो अगर मुझे कुछ हो जाए और वो रिपोर्ट जो है तब तक वो प्रोसेस होके आए ना, तो ऐसी ब्लड रिपोर्ट से कोई फ़ायदा है जो टाइमली ना आए। सिमिलरली अगर मैनेजमेंट इन्वेंट्री के लेवल जाना चाहती है और वो जो लेवल्स है, वो जो इन्वेंट्री है, वो जो है वो बाद में आ रही है, जब हमें डिसीजन लेना था ना तब नहीं मिल रही हमें रिपोर्ट, तो क्या वो रिपोर्ट यूजफुल है? नहीं, it should be on time. Next, report should be accurate in nature. आप खुद मुझे बताओ कि अगर आप ब्लड रिपोर्ट की बात करते हैं, मानो ब्लड रिपोर्ट देता हुआ बंदा वो कह दे नहीं जी हमें नहीं पता, एक्यूरेसी के बारे में हम कुछ नहीं कह सकते, रीजनेबल एश्योरेंस है, तो आप उस रिपोर्ट को यूज करोगे? नहीं करोगे। सो वो रिपोर्ट हमेशा क्या होनी चाहिए, एक्यूरेट होनी चाहिए, राइट। नेक्स्ट is relevant होनी चाहिए। क्या होनी चाहिए? रेलेवेंट होनी चाहिए। अगर ब्लड रिपोर्ट में हम चाहते हैं कि मेरे डायबिटीज़ का लेवल जो है वो मालूम पड़ जाए, तो वही ब्लड रिपोर्ट काम की है जिसमें कि डायबिटीज़ का लेवल लिखा हुआ हो, रेलेवेंट एरिया होना चाहिए, रेलेवेंट डिटेल होनी चाहिए। तो इसका मतलब क्या है कि हमारी, हमारी रिपोर्ट कैसी होनी चाहिए, हमारी रिपोर्ट स्टार कैटेगरी होनी चाहिए। हमारी रिपोर्ट कैसी होनी चाहिए, स्टार कैटेगरी होनी चाहिए। Very important for the exams. Okay, तो हम लोगों ने इसमें से क्या कर लिया बेटा, एमआईएस कर लिया। ओके, अब देखो जब आपने एमआईएस किया तो आपको समझ में आ गया होगा कि MIS was a report by the management and for the management. That means कि ये क्या है बेटा, ये एक इंटरनल रिपोर्ट है। ये क्या एक रिपोर्ट है, इंटरनल रिपोर्ट है। बट आपको क्या लगता है कि क्या सिर्फ इंटरनल लेवल पे रिपोर्ट्स बनती होंगी? क्या सिर्फ इंटरनल लेवल पे रिपोर्ट्स बनती होंगी? नहीं ना। एग्जाम्पल, फाइनेंशियल रिपोर्ट्स, तो क्या सिर्फ मैनेजमेंट ही मैनेजमेंट के लिए बनाता है? नहीं। क्या मैनेजमेंट इन्वेस्टर्स के लिए नहीं बनाता? बनाता है ना। तो जब कोई रिपोर्ट ऐसी बनती है जो इंटरनल यूसेज के लिए भी होती है, जब कोई रिपोर्ट ऐसी बनती है जो इंटरनल यूसेज के लिए भी होती है और एक्सटर्नल यूसेज के लिए भी होती है, जब कोई रिपोर्ट इंटरनल यूसेज के लिए भी होती है और एक्सटर्नल यूसेज के लिए भी होती है, तो उस रिपोर्ट को हम क्या कह देते हैं? पूरे बिजनेस की रिपोर्ट। तो आइए बिजनेस की रिपोर्ट को देखते हैं। आइए दे देखिए क्या कहता है ये। ये कहता है कि अगर कोई चीज़, अगर कोई रिपोर्ट एक्सटर्नल लेवल पे भी सॉल्व कर रही हो और इंटरनल वालों को भी सॉल्व कर रही हो, तो वो क्या बन जाती है आपकी बिजनेस रिपोर्ट। और बिजनेस रिपोर्ट का दूसरा नाम क्या है बेटा जी? Enterprise reporting. ये आपका एमसीक्यू में आ सकता है कि बताओ बिजनेस रिपोर्ट का दूसरा नाम क्या है, तो बिजनेस रिपोर्ट का दूसरा नाम क्या है? Enterprise reporting. I believe कि आपको समझ में आ गया होगा ये। चलिए, तो बिजनेस रिपोर्टिंग क्या होती है आपकी? Internal report plus as well as the external report. Okay, so अगर मैं इन दोनों रिपोर्ट को प्लस कर दूं, इंटरनल प्लस एक्सटर्नल, तो वो आपकी क्या बन जाएगी? वो आपकी बन जाएगी बिजनेस रिपोर्ट। अब जो नेक्स्ट क्वेश्चन है दैट इज वेरी इंपॉर्टेंट, वो कहता है कि भैया हमें बिजनेस रिपोर्ट क्यों चाहिए, why B R is important. ये बेटा एग्जाम में क्वेश्चंस काफी बार आ चुका है। हमें रिपोर्टिंग क्यों चाहिए, हमें रिपोर्टिंग क्यों चाहिए? तो मैंने एक निमोनिक बनाया है, सारे देखो आपको वॉवल्स दिख रहे होंगे, राइट। तो सबसे पहली बात तो है कि आपको डिसीजन मेकिंग में हेल्पफुल होता है। कोई भी रिपोर्ट किसके लिए यूजफुल होती है? आपको डिसीजन मेकिंग के लिए यूजफुल होती है। सेकेंडली, क्योंकि ये बी आर है तो ये अंदर इंटरनल स्टेक होल्डर्स के लिए भी हेल्पफुल है और एक्सटर्नल स्टेक होल्डर्स के लिए भी हेल्पफुल है। इससे हम ऑर्गेनाइजेशन की परफॉर्मेंस को एक्सेस कर पाते हैं। अब जैसे इन्वेस्टर्स होते हैं ना, वो आपके फाइनेंशियल रिपोर्ट्स को तो देखते हैं, ऑर्गेनाइजेशन की फाइनेंशियल रिपोर्ट्स को देखते हैं कि इसमें पैसा लगाना है कि नहीं लगाना है, राइट। ओके, नेक्स्ट, अगर आप अगर आप ऑर्गेनाइजेशन की सक्सेस देखना चाहते हैं तो आपको पता चल जाएगा कि भैया कंपनी आगे जाके पानी में डूबने वाली है या आगे चलने वाली है, राइट। एंड यूनिफाइड एक्सप्लेनेशन होती है रिपोर्ट के अंदर, हर चीज़ सिस्टमैटिक दिखती है रिपोर्ट के अंदर, तो देखने में मज़ा आता है, पढ़ने में मज़ा आता है और एनालिसिस करने में भी मज़ा आता है। तो हम लोगों ने तीन टॉपिक्स देखे हैं, M I S which is for the internal people, then B R जो कि इंटरनल प्लस एक्सटर्नल दोनों के लिए होता है। आई होप सो कि आपको समझ में आ गया होगा M I S as well as B R, बताएंगे समझ में आ गया। चलिए अब मेरी बात ध्यान से सुनेंगे। I'm gonna take one example and with the example I'm gonna switch you with another topic. जो अब आप नेक्स्ट टॉपिक पढ़ने के लिए जा रहे हो वो है X B R L, Extensible Business Reporting Language. जो जैसे जैसे मैं कहूँगी वैसे वैसे आप समझेंगे। अगर आपने अपनी अपने दिमाग को जो है इस टाइम पर you know इस यहाँ पर फोकस नहीं किया तो कभी टॉपिक समझ में नहीं आएगा।
सुनेंगे मेरी बात ध्यान से। एक्स बी आर एल में X stands for extensible, B stands for business, R stands for reporting and L stands for language. यानी कि, यानी कि अब आप बीच के दो शब्दों को फोकस डालिए, बिजनेस रिपोर्टिंग, यानी कि है तो ये रिपोर्टिंग वाले ही कंटेंट के आसपास, बट वो कहता है कि हम बिजनेस रिपोर्टिंग की एक और एडवांस वर्जन ला रहे हैं, एक और एडवांस वर्जन ला रहे हैं। अब जरा मेरी बात ध्यान से सुनिएगा। ओके, तो गाइस देखिए, ये है ए, ये है ए, ये है बी, ये है सी। मैंने ए को बोला, ए आपको जो है ना क्रेडिटर्स ड्यू हो गए हैं, आपको क्रेडिटर्स ड्यू हो गए हैं, तो आप क्या लिखोगे, आप क्या लिखोगे? मान लो आपके क्रेडिटर्स ड्यू हो गए तो आप क्या लिखोगे? आपको, चलो आसान लेते हैं, काम करते हैं, आपको किसी से पैसा लेना है तो आप क्या लिख सकते हो? उसने बोला ड्यू फ्रॉम एक्स, मैंने कहा अच्छा ठीक है। मैंने पूछा बी से, बी आपको एक्स से पैसा लेना है, आपने उसको माल दिया था, तो बी कहता है डेटर्स। सी कहता है कि मैम यस हमारे को जो है पैसा लेना है एंड हम तो जी इसको ना अकाउंट्स रिसीवेबल बोलते हैं जी। तो इनकी फाइनेंशियल रिपोर्ट में क्या लिखा होगा? ड्यू फ्रॉम एक्स। इनकी फाइनेंशियल रिपोर्ट में क्या लिखा होगा? डेटर्स। इनकी फाइनेंशियल रिपोर्ट में क्या लिखा होगा? Accounts receivable. अब क्या होता है, जैसे मान लो बाहर बैठा कोई बंदा है, वो बंदा जो है यहाँ पे पढ़ रहा है, इनकी तीनों की रिपोर्ट्स पढ़ रहा है, ये बंदा जो है पागल हो जाएगा, कहेगा पता नहीं हे भगवान कभी कुछ कभी कुछ, मतलब कि ये ड्यू फ्रॉम एक्स और डेटर्स और अकाउंट्स रिसीवेबल सेम है या ये अलग अलग है, मुझे तो समझ ही नहीं आ रहा। क्योंकि ये जो बंदा है, ये बंदा कैसा है बेटा, ये बंदा है साइंस साइड का, इसको ना समझ ही नहीं आ रहा, कहता है यार समझ ही नहीं आ रहा मेरे को तो इस कंपनी में इन्वेस्ट करना है कि नहीं करूँ, मुझे कुछ समझ में नहीं आ रहा। हमने कहा कि एक काम करते हैं, एक काम करते हैं कि इसको एक ऐसे प्लेटफॉर्म पे ले जाते हैं जहाँ पर कि ना ये आपको एक कॉमन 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 तरीके से आपको जो है रिपोर्ट्स दे दे। तो हमने क्या बनाई, फाइनेंशियल रिपोर्ट। हमने क्या बनाई, फाइनेंशियल रिपोर्ट, यानी कि हमने क्या यूज किया बैलेंस शीट में शेड्यूल। कमेंट करके बताएंगे शेड्यूल थ्री या शेड्यूल सिक्स। शेड्यूल थ्री के अकॉर्डिंग हमने बैलेंस शीट को बना लिया। अब जब हर एक कंपनी की बैलेंस शीट, हर एक कंपनी, चाहे कंपनी एक्स हो चाहे वाई हो चाहे जेड हो, हर कंपनी जब शेड्यूल थ्री के अकॉर्डिंग अपनी बैलेंस शीट बना रही है, तो क्या इसको, इस बंदे को अब टेंशन लेने की जरूरत है? नहीं, अब इस बंदे को कोई टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, क्योंकि वहां पर क्या आ गई, सिमेट्री आ गई। अब गाइज मैं आपको ये चाहती हूँ कि आप जो है ना इस इंडिया से बाहर निकले। क्या करें, इस इंडिया से बाहर निकले, यानी कि अब आप समझें, इस बात को समझें कि गाइज यहाँ तो विद इन इंडिया ही इसको इतनी तकलीफ हो गई, तो अगर मान लो, अगर मान लो एक ऐसी कंपनी है जो कि ग्लोबल लेवल पे जो है, ग्लोबल लेवल पे जो है वो काम करती है, तो एक बात मुझे बताओ, अगर वो ग्लोबल लेवल पे काम करती है तो इसके इन्वेस्टर्स भी ग्लोबल होंगे। अब हमें क्या पता जो ये लोग काम कर रहे हैं, जो ये लोग रिपोर्ट्स दे रहे हैं, उस रिपोर्ट्स के अंदर किसका मतलब क्या है, किसका मतलब क्या है। तो हम ये चाहते हैं कि जब ये तीनों लोग जो हैं अपने अपनी बैलेंस शीट्स बनाएं और इन्वेस्टर्स फॉरेन के हों तो हमको समझ में आ जाए किसका मतलब क्या है। तो हमने क्या किया कि हम जो है ये बोल देते हैं ये है देश ए, कंट्री ए। कंट्री ए जब अपनी बैलेंस शीट बनाएगा, कंट्री ए जब अपनी बैलेंस शीट बनाएगा, कंट्री बी जब अपनी बैलेंस शीट बनाएगा, कंपनी सी जब अपनी फाइनेंशियल रिपोर्टिंग को बनाएगा, तो वो क्या करेगा, वो इन सारी बैलेंस शीट को जो है ना एक <clears throat> सॉफ्टवेयर में डाल देगा। कहाँ डाल देगा बेटा जी? एक सॉफ्टवेयर के अंदर डाल देगा। इस सॉफ्टवेयर का नाम क्या है? XBRL। ये सॉफ्टवेयर क्या करेगा, इन तीनों को कंटेंट लेगा और क्या करेगा कि अच्छा हमारे इंडियन स्टैंडर्ड्स को छोड़ो, इंटरनेशनल फाइनेंशियल रिपोर्टिंग स्टैंडर्ड्स के अकॉर्डिंग हम इस चीज़ को क्या कहते हैं, अकाउंट्स रिसीवेबल कहते हैं। तो क्या करेगा, इसकी स्टेटमेंट्स को क्या करेगा, पब्लिश करेगा। इसकी स्टेटमेंट्स में इसको, इसकी जगह क्या लिख देगा, ऊपर एक टैग सा लगा देगा। जब हवर सा हो जाएगा, एक हवर सा आ जाएगा, वहां पे लिखा होगा ड्यू फ्रॉम एक्स, एक हवर सा आ जाएगा। इसका मतलब क्या है, अकाउंट्स रिसीवेबल है। इसका मतलब क्या है, अकाउंट्स रिसीवेबल है। और यहाँ तो लिखा हुआ है अकाउंट्स रिसीवेबल, बात ही खत्म। तो अब मेरा इन्वेस्टर क्या है, हैप्पी है। अब मेरा इन्वेस्टर क्या है बेटा जी, अब मेरा इन्वेस्टर क्या है बेटा जी, हैप्पी है। ये इन्वेस्टर क्या है, हैप्पी है। क्यों हैप्पी है? क्योंकि इसको अब क्या मिल रही है, सिमेट्री मिल रही है। जब आप इसको टैग करते हो तो आपको बेस चाहिए। मैंने यहाँ पे IFRS का यूज़ किया, बट जो ये सॉफ्टवेयर है ये किसको यूज़ करता है बेटा, एक डिक्शनरी को यूज़ करता है। उस डिक्शनरी का नाम है टैक्सोनॉमी। क्या नाम है, टैक्सोनॉमी। इस डिक्शनरी में जाता है, देखता है कि मोस्ट रेलेवेंट वर्ड कौन सा है, <clears throat> मोस्ट रेलेवेंट वर्ड कौन सा है, और उससे जाके इसको क्या कर देता है, टैग कर देता है। I believe कि आपको समझ में आया होगा। चलिए इसको रीड कर लेते हैं। देखो क्या बोला उसने, it is an open international for digital business reporting. ये किसने मैनेज किया था, एनपीओ ने। 50 से ज़्यादा कंट्री इसको बेटा इस्तेमाल कर रही हैं। हर साल बहुत सारी रिपोर्ट्स, डॉक्यूमेंट्स होते हैं वो क्रिएट की जाती हैं XBRL के थ्रू और रिपोर्ट की जाती हैं। और हम इसको क्यों करते हैं, ताकि हम, हम क्या रहें, R A D, R A D, R A D का मतलब क्या है, हम रैपिडली काम कर सके, एक्यूरेटली काम कर सके और डिजिटल लेवल पे जा सके, राइट। चलिए फंक्शंस की बात करते हैं। तो ऑब्वियसली XBRL क्या करता है, रिपोर्टिंग को और एक्यूरेट कर देता है और एफिशिएंट कर देता है, रिपोर्टिंग को एक्यूरेट कर देता है, एफिशिएंट कर देता है। और हाँ, it allows the unique tags to be associated, यानी कि जो आपने कंटेंट लिखा है ना उसको टैग कर देता है विद द रिपोर्टेड फैक्ट्स, यानी कि जो आप रिपोर्ट करना चाहते हो उसे टैग कर देता है, राइट right? यानी कि यूजर को इंफॉर्मेशन एक्यूरेटली मिल जाती है, यूजर को रिक्वेशन एक्यूरेटली मिल जाती है, उसको कोई मिस्टेक्स नहीं होती है, जो उसको चाहिए वो उसको मिल जाता है, और जो डेटा उसके सामने होता है ना, अब वो उस पर ज़्यादा कॉन्फिडेंट फील करता है, जस्ट बिकॉज हमने क्या किया है, XBRL का इस्तेमाल किया है। समझ में आई चीज़ें? चलिए ओके, आगे चलते हैं। फंक्शंस ऑफ XBRL में आ गया accounting टेक्सोनॉमी। तो accounting टेक्सोनॉमी क्या होती है? A dictionary of the accounting terms. ये आपका बेटा MCQ में भी आ सकता है, it can come in the MCQ also. Okay, tagging क्या होता है? जब हम फाइनेंशियल डेटा को टैग कर देते हैं, टैग कर देते हैं टेक्सोनॉमी में से मोस्ट अप्रोप्रिएट एलिमेंट के साथ, दैट इज द टैक्सोनॉमी। तो आप इसको एक बार रीड कर लीजिएगा, आसान है, राइट। चलिए अब वो कहता है users of XBRL tagging, या बेसिकली सॉफ्टवेयर के यूजर्स कौन-कौन होंगे। तो बेटा सबसे बड़ी बात तो ये है कि यूजर सबसे बड़ा कौन होगा, जो कि जो कि कंपनीज होंगी। कंपनी सबसे बड़ी यूजर होंगी, कंपनी इसको यूज करेगी। क्या करेगी कंपनी? सबसे ज्यादा इसको यूज करेगी। तो कंपनी क्या कर रही है बेटा? यूज कर रही है। कंपनी जब, जब कंपनी इस सॉफ्टवेयर को यूज करके क्या करेगी, अपनी फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स को बनाएगी, और कंपनी यूज करेगी, चार्टर्ड अकाउंटेंट्स यूज करेंगे, चार्टर्ड अकाउंटेंट्स यूज करेंगे। क्यों? क्योंकि मेजरली तो फाइनेंशियल रिपोर्ट्स वगैरह वही बनाते हैं। आई बात समझ में? मेजरली क्या होता है, जो रिपोर्ट्स वगैरह होती है वो तो अकाउंटेंट्स बनाते हैं, तो कंपनी यूज करेगा, अकाउंटेंट यूज करेगा, कंपनी यूज कर रहा है, अकाउंटेंट्स यूज कर रहा है, कंपनी यूज कर रहा है, अकाउंटेंट्स यूज कर रहा है, डेटा प्रोवाइडर्स यूज कर रहे हैं, इन्वेस्टर्स भी यूज करते हैं बिकॉज उनको इन्वेस्ट करना होता है तो XBRL का सॉफ्टवेयर यूज कर रहे हैं, रेगुलेटर्स यूज कर रहे हैं बिकॉज वो कंपनी को देखते रहते हैं कि कोई कंपनी सारे कंपनी ढंग से काम कर रही कि नहीं कर रही, डिफरेंट डिफरेंट रेगुलेटर्स यूज कर रहे हैं, गवर्नमेंट्स भी यूज कर रही है, गवर्नमेंट भी हमारी यूज करती है, राइट। सो ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, इस अटेम्प्ट के लिए अच्छे से करके जाइएगा, इसको लिखित में लिख कर प्रैक्टिस करके जाइएगा, practice makes a man perfect. तो आपको XBRL का कंसेप्ट समझ में आया? चलिए फीचर्स ऑफ XBRL। ऑब्वियसली बात है, जब आप XBRL बनाते हैं तो आपको हर चीज क्या हो जाती है, क्लियर हो जाती है। मल्टीलिंगुअल सपोर्ट, हर एक बंदा अपनी लैंग्वेज का कंटेंट डालता है और उसको ना सपोर्ट मिलता है और वो जो है अपनी अपनी लैंग्वेज में कंफर्ट होकर कंटेंट डाल सकता है, उसको इंटरनेशनल फॉर्म पे कन्वर्ट कर देता है XBRL। टेस्टेबल बिजनेस रूल्स का मतलब होता है कि लॉज एंड रेगुलेशन सबके लॉजिक्स जो होते हैं वो सेम हो जाते हैं। स्ट्रॉन्ग सॉफ्टवेयर सपोर्ट, अब आज की डेट में आपको इसके लिए टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। XBRL के लिए there are so many vendors available in the market.
तो software availability is no more a problem. I guess कि आपको समझ में आया होगा। सो XBRL की हमने मीनिंग पढ़ा, देखिए गाइस यहाँ से इट वाज अ मीनिंग, हमने बहुत अच्छे से कवर किया गाइस, ठीक है। हम लोगों ने मीनिंग पढ़ा, फंक्शंस पढ़े, उसके बाद हम लोगों ने टैगिंग पढ़ा, क्यों कौन कौन यूज करता है वो पढ़ा, और उसके बाद हमने लास्ट में फीचर्स पढ़े, राइट। चलिए अब हम चलते हैं बिल्कुल स्टार्टिंग वाले कंटेंट में, जहां पर कि हम लोगों ने डायग्राम बनाया था। मैंने आपसे कहा था MIS, BR और XBRL, ये तीनों आप साथ साथ करेंगे, तो I guess कि आपने साथ साथ कर लिया है वो चीज़। और अब जो है हम इसको एक बारी फ्लो चार्ट से कवर कर लेते हैं, देख लेते हैं कि हम लोगों ने कहाँ तक अभी इसको किया है। फिर हम जो है सेकंड वाले पॉइंट पर आएंगे, नेक्स्ट पॉइंट पर मूव करेंगे, राइट। मैं चाहती हूँ कि एक बार आप इसको देख लीजिए। यहाँ पर हम आ गए, ये देखिए ये रहा आपका बलून। तो हम लोगों ने पहला बलून यूज कर लिया है MIS report, BR and XBRL। अब हमें क्या करना है, DA and BI, data analytics and business intelligence. चलिए फिर DA and BI, अब ध्यान से मेरी बात सुनिएगा। DA and BI, data analytics यानी कि एनालिसिस करना। अच्छा एक बात तो मुझे बताओ, एनालिसिस तो एक ऑडिटर भी करता है, बिल्कुल। किसका करता है? Independent examination of the books and accounts, right. यानी कि वो भी क्या कर रहा है, एनालिसिस कर रहा है, और, और उस एनालिसिस के बाद में वो क्या करेगा, अपना ओपिनियन देगा, यानी कि यानी कि अपना ओपिनियन देगा, राइट। तो यहाँ पर भी हम क्या करते हैं, डेटा को एनालाइज करते हैं और अपना ओपिनियन देते हैं। पढ़ना क्या क्या है, मीनिंग पढ़ना है, टाइप्स पढ़ने हैं, एप्लीकेशन एरियाज पढ़ने हैं एंड दी प्रोसेस पढ़ना है। चलिए मीनिंग को देखते हैं। मीनिंग को तो देखो इसने क्या बोला, अब यहाँ पर it is a process of examinations, ताकि हम क्या निकाल पाए हैं, कंक्लूजन्स। और हम ये जो एनालिसिस करते हैं वो किसका करते हैं, किसके द्वारा करते हैं, सिस्टम्स और सॉफ्टवेयर के द्वारा करते हैं, by the help of the systems and the softwares. Is that clear? बात समझ आ गई? चलिए okay. Next is types of data analysis. Guys आपको पता है कि आप किस कितने कितने प्रकार का एनालिसिस कर सकते हो। आप कर सकते हो नॉर्मल लेवल का एनालिसिस, जो कि सीरियसली बताऊं तो आप करते हो नॉर्मली, जो लेमैन होता है ना वो करता है, एंड आप एडवांस लेवल का एनालिसिस भी कर सकते हो। तो नॉर्मल लेवल में दो क्लासिफिकेशन है, EDA, CDA। Classification number two is quantitative and qualitative. EDA का मतलब होता है एक्सप्लोरेटरी डेटा एनालिसिस। आइए पढ़ते हैं। एक्सप्लोरेटरी, आपने सुना है डोरा द एक्सप्लोरर, वो पैनकेक भी खाती है, डोरा केक, पैनकेक नहीं डोरा केक, हाँ जी। तो एक्सप्लोरेटरी डेटा एनालिसिस का मतलब क्या होता है, एक्सप्लोर करना। क्या करना, एक्सप्लोर करना। दया कुछ तो गड़बड़ है, दया कुछ तो गड़बड़ है, तो हम क्या करते हैं, एक्सप्लोर करते हैं। हम्म, चोर ने यहाँ से एंट्री की थी, फिर उसके बाद ये यहाँ से यहाँ चला गया। हम लोग पैटर्न्स बनाते हैं, रिलेशनशिप बनाते हैं, इसको क्या कहते हैं, कौन सा एनालिसिस कर रहे हैं, EDA।
ठीक है, okay. Now C D A, C D A, C D A का मतलब होता है कंफर्मेटरी, कंफर्मेटरी डेटा एनालिटिक्स, यानी कि कंफर्मेशन देना, कंफर्मेशन देना। तमाम सबूतों बयानातों को नजर रखते हुए आ, कोर्ट इस नतीजे पे पहुँची है कि ये इंसान बाइज्जत बरी किया जाता है, इसका कोई भी दोष नहीं है। ये क्या है? कंफर्मेशन, यानी कि जज जो है सारे पॉइंट ऑफ व्यू सुनने के बाद, समझने के बाद क्या दे रहा है? कंफर्मेशन दे रहा है कि भैया इसने कुछ भी नहीं किया है। तो जो एनालिसिस किया ना जज ने, that is a confirmatory data analysis. आपको एग्जाम्पल पसंद आ रहे हैं? चलिए आगे चलते हैं। Next is quantitative data analysis. Ma'am आपने तो हमारे को इतने कम नंबर दिए, उसको कितने ज्यादा नंबर दिए, उसको देखो उसको तो और भी दे दिए, है ना। That is a quantitative data analysis. Quantity के बेस पर क्या करते हो? एनालाइज करते हो, right. Next is quality data analysis, यानी कि क्वालिटी के बेसिस पर आप क्या करो? एनालाइज करो। जैसे कि आज की डेट में अगर आप आ, मान लो आप आ, मुझे कोई बोलो कि मैम जो है आप मुझे एक फ़ोटो दे दो मेरे को, मैंने आपको एक फ़ोटो भिजवा दी, अब उस फोटो की क्वालिटी अच्छी नहीं है, मैंने आपको व्हाट्सएप के थ्रू भेज दी, क्वालिटी डिक्रीज हो गई, तो आप क्या बोलोगे मैम इससे अच्छा तो आप उसको डॉक्यूमेंट में करके भेजो, यानी कि क्वालिटी इन्हांस करके भेजो। तो जब आप क्वालिटी का इन्हांसमेंट करते हो, क्वालिटी के बारे में एनालिसिस करते हो, उसको क्या बोलते हैं? क्वालिटेटिव डेटा एनालिसिस। तो ये क्या है बेटा आपका नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन है। ये क्या है आपका नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन है। अब बात करते हैं नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन के बारे में, के बाद में एडवांस लेवल की। तो बेटा ये जो एडवांस लेवल है ना, ये करते भी बड़े बड़े लोग हैं, आप, आप जैसे नॉर्मल लोग नहीं कर सकते गाइस, ठीक है। तो इसमें क्या होता है, सबसे पहले हम डेटा को माइन करते हैं। माइन का मतलब होता है डेटा की छटनी करना। बहुत सारा डेटा है ना हमारे पास, तो और डेटा तो बहुत सारा है, हमें क्या करना है, डेटा को सेलेक्ट करके लेके आना है कि इससे हम हमारे को ये डेटा यूजफुल है, हमारे को ये काम करना है, ये this data is useful for us. Data को लेके आना है, डेटा को माइन करना है। उसके बाद क्या करना है, प्रिडिक्शन करना है, यानी कि ओके उस डेटा को डेटा को लाके आप और क्या कर सकते हो, एडवांस वर्जन में डेटा को प्रिडिक्शन कर सकते हो कि अच्छा सोनाली मैम ने ना सबवे का burger last month first week खाया था, फिर उसके बाद लास्ट मंथ थर्ड वीक खाया था, फिर उसका बाद दिस मंथ फर्स्ट वीक खाया, यानी कि मैम फिर से इस मंथ के थर्ड वीक में फिर से सबवे का बर्गर खाएँगी। ये क्या होता है, प्रिडिक्शन एनालिसिस होता है। Is that clear? समझ में आ गया? Next is your machine and not earning, machine and learning, यानी कि एआई की बात हम यहाँ पर करते हैं, मशीन एंड लर्निंग, इसको लर्निंग कर लीजिए। तो मशीन एंड लर्निंग में हम क्या करते हैं, एआई को इस्तेमाल करते हैं, यानी कि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस को यूज करते हैं, और वो क्या करता है, एनालिसिस करके हमको देता है, which is called as machine learning and the artificial intelligence. I believe कि आपको समझ में आया होगा। जो हमारा नॉर्मल क्लासिफिकेशन है उसमें दो चीज़ें आती हैं, classification number one which is EDA CDA, classification number two quantitative qualitative, and advance level पे हमारे पास चीज़ें आती है तीन, DPM data mining predictive analysis and machine learning, DPM data mining predictive analysis and the machine learning. चलिए क्लियर हो गया। चलिए तो हमारा डीए जो है कंप्लीट हो गया। हम वापस इस फ्लो चार्ट पे आते हैं, उस डायग्राम पे आते हैं। चलिए तो उस डायग्राम के अकॉर्डिंग हम लोगों को दो चीज कवर करनी थी इस बलून के अंदर, डीए कवर करना था और अब उसके बाद क्या करना है, बीआई कवर करना है। ठीक है, चलिए अब ध्यान से मेरी बात सुनिएगा। बीआई का मतलब क्या है? बीआई का मतलब ये है कि जब हम, बीआई का मतलब क्या है, जब हम, ओके बच्चा कह रहा है कि मैम इसका हमें प्रोसेस भी समझा दीजिए, ठीक है, ओके एप्लीकेशन एरियाज वगैरह प्रोसेस एरियाज समझा देती हूँ, फिर मैं बीए पे आती हूँ। ओके चलिए, सो एप्लीकेशन एरियाज यानी कि डीए कहाँ कहाँ लगता है, तो डीए बेटा जी लगता है, मैं आज की डेट पे बताऊं हर जगह लगता है, हर एक ऑर्गेनाइजेशन में लगता है, फिर चाहे वो कंपनीज हो, जैसे कि जो you know banking companies हैं वो सब एनालिसिस करती है कौन कौन से हमारे कस्टमर्स हैं, उनका क्या क्या पैटर्न रहता है, जैसे सोनाली मैम कितने पैसे कमाती हैं, क्या उनका विड्रॉ का पैटर्न है, ये ये भी कंपनी जो है क्या करती है, एनालाइज करती है। Okay, e commerce company analyse करती है, सोनाली मैम कितना पैसा खर्च करती है ऑलमोस्ट एक महीने के अंदर, है ना, तो आपको ऑफर देना चालू कर देते हैं। मोबाइल नेटवर्क कंपनी भी क्या करती है, कंपनी वो भी एनालाइज करती है कि हाँ भाई देखो ये बंदा कितनी देर फोन को यूज करता है। हेल्थ केयर ऑर्गेनाइजेशन यानी कि हॉस्पिटल्स वगैरह भी क्या करती हैं, वो भी एनालाइज करती हैं, देखो ये पेशेंट था, ये इस कंडीशन में आया था, आज इसकी जो है कंडीशन ये है, देखो इंप्रूव हो गई है, वो भी क्या कर रहा है, एनालाइज कर रहा है। यानी कि वैरायटी ऑफ बिजनेस में इसका इस्तेमाल किया जाता है, चाहे वो बैंकिंग कंपनी हो फिर हो चाहे ई कॉमर्स, तो हर एक फील्ड में क्या है, डेटा एनालिटिक्स का काम है। चलिए आगे चलते हैं, डेटा एनालिटिक्स प्रोसेस, यानी कि डेटा डेटा एनालाइज जब हम करते हैं ना तो उसका प्रोसेस क्या होता है, यानी कि किस प्रकार से हम, किस प्रकार से ना हम जो है एनालाइज करते हैं, किस प्रकार से हम क्या करते हैं, एनालाइज करते हैं। तो गाइज मैं आपको एक बात बताऊं, एनालाइज करने से पहले एनालाइज करने से पहले हमारे पास हमारे पास चार फ्लो चार्ट थे। हम कर रहे हैं बेटा जी, रिकॉल करवा रही हूँ आपसे, फोर्थ फ्लो चार्ट अपन कर रहे हैं और फोर्थ फ्लो चार्ट का हम टॉपिक कर रहे हैं, वो टॉपिक हम कर रहे हैं डीए का प्रोसेस, राइट। सो डीए में सबसे पहले उसने क्या बोला, डेटा को कलेक्ट करो, डेटा को कलेक्ट करो, डेटा को क्या करो, कलेक्ट करो, डेटा इंटीग्रेशन, यहाँ से भी कलेक्ट करो, यहाँ से भी कलेक्ट करो, इकट्ठा करो, डेटा को कलेक्ट करो और उसके बाद में उसकी अच्छे से क्वालिटी को फिक्स करो। आपको जो लगता है जो डेटा आपके काम का नहीं है उसको निकाल के बाहर फेंक दो, जो डेटा जो है रिपीटेटिव फॉर्मेट में आ रखा है उसकी रिपीटेशन को, डुप्लीकेशन को डिलीट कर दो, माइनस कर दो। और आप क्या कर सकते हो, अब अपनी डेटा को अच्छी क्वालिटी का यूजफुल बनाने का कोई भी तरीका क्या कर सकते हो, इस्तेमाल कर सकते हो। डिफरेंट डिफरेंट सॉफ्टवेयर आज के टाइम पे मार्केट में हैं, आप क्या कर सकते हो, डिफरेंट डिफरेंट सॉफ्टवेयर के थ्रू ये काम कर सकते हो। और मैं आपको सच्ची बताऊं, ये काम जो है बेसिकली डेटा साइंटिस्ट करते हैं। कौन करते हैं? डेटा साइंटिस्ट करते हैं। उसके बाद उस डेटा को लेके आप क्या बनाओगे, मॉडल बनाओगे कि देखो ये डेटा हमने एक्सट्रैक्ट किया, अब हमारा बिजनेस मॉडल ये है, this is our analytical model. हमने ये देखा कि इस मोहल्ले के अंदर इतने लोग मेल हैं, इतने लोग फीमेल हैं, और इतने में से इतने फीमेल्स में से इतनी फीमेल्स पढ़ी हुई हैं और इतने मेल्स पढ़े हुए हैं। ये क्या बन गया आपका, बिल्डिंग दी एनालिटिकल मॉडल्स, जैसे पाई चार्ट्स बनाना, ग्राफ चार्ट्स बनाना, मॉडल बना देना, सो that so that कि मॉडल बनाने से ना आपकी डिसीजन मेकिंग आसान हो जाती है, so that it can be use for the decision making. क्या लिखा है, aid in the decision making. समझ में आया आपको? सो, सबसे पहले क्या किया, डेटा को कलेक्ट किया, उसके बाद उसकी क्वालिटी को फिक्स किया। अच्छी क्वालिटी का करने के लिए क्या किया, डुप्लीकेट फाइल्स को डिलीट किया, जो डेटा काम का नहीं था उसको हटा दिया, और फिर क्या किया, हमने उसे मॉडल बनाया। That is a data analytical process. चलिए अब चलते हैं हम बीआई के ऊपर। अब ध्यान से मेरी बात सुनना, अगर हम डेटा एनालिटिक्स करते हैं, अगर हम डेटा का एनालिसिस करते हैं with the help of artificial intelligence, with the help of artificial intelligence, और हम वो करते हैं किसी बिजनेस के लिए, जैसे मैं मान लो प्रिडिक्ट करना चाहूँ कि आज के टाइम पे बच्चे इतने हैं, ओके, एंड आगे कितने बच्चे रहेंगे, और इस एनालिसिस को करने के लिए मैं किसका यूज करती हूँ, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का यूज करती हूँ अपने बिजनेस को करने के लिए। तो ये क्या बन जाता है बेटा, बी आई। इंटेलिजेंस जो यहाँ पे वर्ड आया वो किससे लिया इन्होंने, ए आई से लिया। यानी कि जब आप क्या करते हैं, डेटा को एनालाइज करते हैं with the help of the artificial intelligence, तो वो क्या बन जाता है, बिजनेस इंटेलिजेंस। आइए देखते हैं इसकी डेफिनेशन। देखो क्या कहता है, B I is a technology driven process. हम नहीं करते, सिस्टम्स एंड सॉफ्टवेयर नहीं करता, कौन करता है, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस। कौन करता है, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस करता है। कौन करता है, artificial intelligence. So B I is a technology driven process for analysing the data, यानी डेटा का एनालिसिस करते हैं ताकि हम उस डेटा से क्या कर सके, डिसीजंस ले सके। डिसीजंस कौन से, कौन लेता है, corporate level management, business level management and the other level of the management. Is that clear? So अगर आपको डीए समझ में आया होगा तो आपको ये भी पक्का पक्का समझ में आ गया होगा। अब वो कह रहे हैं कि अगर हम बिजनेस इंटेलिजेंस करते हैं, यानी कि अगर हम डेटा को एनालाइज करते हैं with the help of the artificial intelligence, तो उससे क्या क्या होगा। हमने कहा हमारी कंपनी की परफॉर्मेंस अच्छी हो जाएगी, हमारी कंपनी की परफॉर्मेंस अच्छी हो जाएगी, हम हमारी कंपनी की परफॉर्मेंस अच्छी होने के साथ साथ हम हम क्या करेंगे, हमारी डिसीजन मेकिंग अच्छी हो जाएगी, हम अपने प्रोसेस को ऑप्टिमाइज कर पाएंगे, अच्छा कोऑर्डिनेशन हो पाएगा, हम नए रेवेन्यूज को कमा सकेंगे और हमको क्या मिलेगा, कॉम्पिटिटिव एडवांटेज मिलेगा ओवर दी अदर्स।
और क्या कर पाएंगे हम, हम अपनी बिजनेस प्रॉब्लम्स को क्या कर पाएंगे, एड्रेस कर पाएंगे। आ, हमें कोई दिक्कत आएगी तो हम उसको सॉल्व कर पाएंगे और हम हमारे कस्टमर को भी खुश रख पाएंगे। तो these are the benefits of the BI. It can come in the examination, very very important. चलिए आगे चलते हैं। सो गाइस बलून के पास जाए, चलिए बलून के पास जाते हैं और फटाफट से देखते हैं कि हमारे पास बलून के अंदर कितने पॉइंट्स थे। तो गाइस हमारे पास बलून के अंदर थे तीन बलून्स थे, तो हमारे पास जो सेकंड बलून था उसके अंदर दो पॉइंट्स थे, DA and BI. So we are done with the first balloon. हमारा ये बलून भी हो चुका है, हमारा ये बलून भी हो चुका है और अब हमारा है third balloon which is the compliance. चलिए फिर करते हैं कंप्लायंस बलून को स्टार्ट। तो आपको जो है ना बेटा इस बात का ख्याल रखना है कि आप जितना भी मेरे से पढ़ रहे हैं आप इसको अच्छे से अपने लेवल से भी क्या करें बेटा, रिवाइज करें। हमने तो देखो बेटा करा दिया, बट जब तक आप इसको अपने लेवल से रिवाइज नहीं करेंगे तो आपको ये दिमाग में नहीं बैठेगा। मैंने आपको इतना इजी तरीके से समझाया ना कि आपको EIS ना बिल्कुल ही आसान लग रही होगी, कोई दिक्कत वाली बात लग ही नहीं रही होगी, राइट। चलिए तो शुरू करते हैं। हमारा नेक्स्ट टॉपिक है which is compliance, उसको लेकर। तो गाइस हमारे पास ना ध्यान रखेगा, हमारे पास ना you know एक एक ऑप्शन होता है। क्या ऑप्शन होता है, सुनेंगे ध्यान से। या तो हमारे पास ये ऑप्शन है कि हम ना दो चीजें हैं, अकाउंट्स का और टैक्स का सॉफ्टवेयर जो है ना वो सेम रखें, यानी कि एक ही सॉफ्टवेयर में accounting भी हो रही है, टैक्स का ट्रीटमेंट भी हो रहा है। और एक ये है कि हम इसको अलग अलग रखें। क्या करें, अलग अलग रखें, इसमें अकाउंट्स का हो रहा है, इसमें टैक्स का हो रहा है। तो basically this is centralization and this is decentralization. The first one is the centralization and the second one is the decentralization. तो अगर आप सेंट्रलाइजेशन करते हो तो यानी कि सेम सॉफ्टवेयर यूज करते हो तो क्या होगा, और डिसेंट्रलाइजेशन करते हो यानी कि you are using different different softwares for different different departments, for different different departments, तो क्या होगा। तो हमारे को ना क्या क्वेश्चन पूछा गया है बेटा जी, वो क्वेश्चन क्या पूछता है, प्रॉस एंड कॉन्स बता दीजिए कि अगर हम सिंगल सॉफ्टवेयर यूज करते हैं for both accounts and tax, यानी कि अगर हम क्या कर रहे हैं, अगर हम सेंट्रलाइजेशन कर रहे हैं तो क्या होगा, डिसेंट्रलाइजेशन कर रहे हैं तो क्या होगा। तो यहाँ पर हम क्या कर रहे हैं बेटा, अकाउंट्स एंड टैक्स यानी कि सेंट्रलाइजेशन कर रहे हैं, it is centralisation, and यहाँ पर क्या है, डिसेंट्रलाइजेशन। ठीक है, अब ध्यान से मेरी बात सुनिएगा। तो जैसे मान लो कि आपके पास एक मोबाइल फोन है, ये मोबाइल फ़ोन तो बेटा कॉलिंग के लिए काम आता है ना, ये मोबाइल फ़ोन तो कॉलिंग के लिए काम आता है, पर आप एक मोबाइल फ़ोन को लेने के लिए जाते हो, आप कहते हो नहीं मुझे ना इसमें क्या चाहिए, मुझे ना इस मोबाइल के अंदर कैमरा भी चाहिए, मुझे ना इसके अंदर कैमरा भी चाहिए, मतलब कैमरे के फीचर्स भी चाहिए, फोटो भी क्लिक कर सके ये। तो एक बात मुझे बताओ, ऐसा फ़ोन जिसमें कि आपको कैमरे के फीचर्स ही मिल रहे हैं तो वो सस्ता होगा महंगा होगा? बिल्कुल, वो कैसा होगा? महंगा होगा कंपैरेटिवली, है ना। चलिए next accuracy, next is accuracy. अब सुनिएगा ध्यान से, क्योंकि अगर हम अलग अलग सॉफ्टवेयर मैनेज करते हैं अलग अलग डिपार्टमेंट्स के लिए, तो एक डिपार्टमेंट के बाद में दूसरे डिपार्टमेंट में उस डेटा को क्या करना पड़ेगा, क्या करना पड़ेगा, शिफ्ट करना पड़ेगा, यहाँ से डेटा वहाँ पे डालना पड़ेगा। तो अगर आप शिफ्ट करते हो तो आपको टाइम लगेगा, आपके एफर्ट्स लगेंगे, और हो सकता है शिफ्ट करते वक्त क्या हो जाए, कोई ना कोई एरर हो जाए। तो अगर आप एक्यूरेसी की बात करो तो जहाँ पर आप सेंट्रलाइजेशन कर रहे हो वहाँ पर एक्यूरेसी ज़्यादा होती है। टाइम की बात करते हैं, टाइम किसकी बात कर रहे हैं, ट्रांसफर की। यहाँ तो कोई टाइम ही नहीं लगता ना के बराबर, यहाँ पर टाइम ज़्यादा लगता है, यहाँ पर टाइम ज़्यादा लगता है। फीचर्स की बात करते हैं तो गाइस अगर मैं आपको बोलूँ कि अगर आप कैमरे की बात करते हैं, कैमरे के फीचर्स आपको फ़ोन के अंदर ज़्यादा मिलेंगे या एक्सक्लूसिवली जब आप कैमरा खरीदने के लिए जाएंगे तो वहाँ ज़्यादा मिलेंगे? जब आप एक्सक्लूसिवली, यानी कि जो चीज़ जिसके लिए बनाई गई है, जो चीज़ जिसके लिए बनाई गई है, तो अगर आप उसको उस चीज़ के लिए इस्तेमाल करोगे तो उसमें आपको ज़्यादा फीचर मिलेंगे, और अगर आप एक ही चीज़ में सब कुछ लोगे तो आपको फंक्शंस थोड़े कम मिलेंगे, है ना। जो फंक्शंस आपको मोबाइल फ़ोन में मिलते हैं विद रिस्पेक्ट टू कैमरा वो कम मिलते हैं, जबकि अगर आप एक्सक्लूसिवली कैमरा लेने के लिए जाओगे तो आपको वही ज़्यादा फंक्शंस वाला कैमरा मिल जाएगा, राइट। अब बात करते हैं ईजीनेस की, तो ऐसा मोबाइल फ़ोन जो कि बार वाला होता है वो उसे तुरंत मम्मी तक ऑपरेट कर लेती है सबकी। बट अगर जैसे मान लो जैसे मान लो कि अगर कोई ऐसा मोबाइल फ़ोन है उसमें उसमें आपके कैमरे के फंक्शंस भी है, उसमें वीडियो भी रिकॉर्ड हो जाती है, बहुत सारी ऐप्स भी चलती है, जितना ज़्यादा आप तामझाम रखोगे ना उतना ज़्यादा मम्मी को परेशानी आएगी, यानी कि उसमें ईज़ कम होती चली जाएगी, राइट। सो गाइस हमने क्या पढ़ा, हमने कहा कि अगर हम सेंट्रलाइज सॉफ्टवेयर यूज़ करते हैं, अगर हम सेंट्रलाइज सॉफ्टवेयर यूज़ करते हैं तो हमारे को क्या क्या प्लस में होगा और क्या क्या माइनस में होगा। तो हमने कहा यहाँ पर, हमने कहा यहाँ पे कॉस्ट जो है अकाउंट्स और टैक्स की, अगर आप अलग अलग अगर आप अलग अलग चीज़ें देखोगे तो हमारे को क्या पड़ेगा कि हमारे को ना एक ऐसा मोबाइल फ़ोन जिसमें कि फंक्शन है कैमरे का वो ज़्यादा महंगा पड़ेगा, टैक्स के साथ अकाउंट्स की कॉस्ट भी ज़्यादा देनी पड़ेगी, बेफजूल की कॉस्ट। एक्यूरेसी यहाँ पर ज़्यादा आएगी क्योंकि हमें डेटा को शिफ्ट नहीं करना पड़ेगा। टाइम यहाँ पर कम लगेगा because data को शिफ्ट नहीं करना, तो टाइम यहाँ पर कम लगेगा। फीचर्स हमें यहाँ पे कम मिलेंगे, एक्सक्लूसिव फीचर्स के लिए आप एक्सक्लूसिव वाला सॉफ्टवेयर खरीदेंगे। यहाँ पर जो है डिफ़िकल्टी ज़्यादा होती है, यहाँ पे डिफ़िकल्टी ज़्यादा होती है, यहाँ पे डिफ़िकल्टी कम होती है, यानी कि यहाँ पर ईज़ है, काम करने में दिक्कत नहीं होती है, यहाँ पे दिक्कत होती है। तो I hope कि आपको ये समझ में आ गया होगा। तो हम लोगों ने क्या किया बेटा, हम लोगों ने अगर मैं आपको इसकी बात करूं तो हम लोगों ने बेटा जी हमारे चार फ्लो चार्ट्स थे, हमारे चार फ्लो चार्ट्स थे, हम लोगों ने फोर्थ फ्लो चार्ट जो कि रिपोर्टिंग एंड एनालिसिस का था ये भी हमने कंप्लीट कर लिया। एंड विद दिस हमारा चैप्टर भी फिनिश हो जाता है। तो गाइज EIS में we are done with the chapter number two. Chapter number two को मैंने टोटल चार फ्लो चार्ट में डिवाइड किया, चार पार्ट में डिवाइड किया। एंड I guess कि आपके जितने चार पार्ट्स हैं, जब चार फ्लो चार्ट आपको काम में आएंगे। मैं आपको एक होमवर्क देना चाहती हूँ बिफोर गोइंग। होमवर्क क्या है बेटा, आपको एक तो रिवाइज करना चाहिए सब कुछ, पूरा पूरा आपको रिवाइज करना चाहिए। प्लस आपको क्या करना चाहिए बेटा जी, आपको ना स्टडी मैट के क्वेश्चंस करने चाहिए। मैंने आपको पढ़ा दिया, राइट। अब जब पढ़ने के बाद में मैं भी ये भी तो चाहती हूँ कि मेरा बच्चा एग्जाम में लिख के भी अच्छे से आए, तो इसके लिए बेटा स्टडी मैट के पीछे जितने भी क्वेश्चंस दे रखे हैं, हर चैप्टर के पीछे, हर चैप्टर के पीछे आपको क्वेश्चंस दे के रखे हुए हैं जो कि बेहद इंपॉर्टेंट है फॉर द एग्जामिनेशंस। तो आपने ये कर लिया, नोट्स आपके पास हैं ही, तो आप क्या करें, आप उन क्वेश्चंस को जो है ना गो थ्रू कर लें फटाफट से, ठीक है। और फिर क्या करें, सबसे पहले दिमाग को दौड़ाएं, क्वेश्चन पढ़ते ही ना दिमाग को दौड़ाएं कि ये फ्लो चार्ट नंबर वन से पूछा गया क्वेश्चन है, फ्लो चार्ट नंबर टू से पूछा गया क्वेश्चन है, या फ्लो चार्ट नंबर थ्री से पूछा हुआ क्वेश्चन है, या फ्लो चार्ट नंबर फोर से पूछा हुआ क्वेश्चन है। उसके बाद जैसे आप डिटरमाइन कर लेंगे, फिर उस फ्लो चार्ट को जो है आपने दिमाग में बनाइए, अच्छा तो इसने ना डेटा एनालिटिक्स का ना प्रोसेस पूछा है, ये कहाँ पर आएगा, डेटा एनालिटिक्स हमने पढ़ा था, हमने पढ़ा था, हमने पढ़ा था रिपोर्टिंग एंड एनालिसिस में डेटा एनालिटिक्स, और डेटा एनालिटिक्स का प्रोसेस जो था ना वो था तीन स्टेप्स का, डेटा का कलेक्शन, और फिर क्या था करता, डेटा की क्वालिटी को हम फिक्स करते थे, डेटा की क्वालिटी की फिक्सेशन, और फिर उसके बाद में क्या करते थे हम मॉडल को बिल्ड करते थे, बिल्डिंग दी मॉडल। ऐसे करके आप जो है रिजॉल्व करिए। ये नहीं कि आपने आंसर ना पहले पढ़ लिया फिर आप डिटरमाइन कर रहे, नहीं, इस कॉन्सेप्ट से चलिएगा आप, तब जाके आपको जो है ना अच्छा लगेगा कि हाँ जो हमने मैराथन्स लिए हैं, जो हमने मैराथन्स किए हैं, ये बहुत ज़्यादा फ्रूटफुल है। ओके, और मैं आपको बता देती हूँ कि लाइस गाइस अगर आपको कोई भी डाउट आता है, तो अगर आपको कोई भी डाउट आता है तो आप वो मुझसे भी क्लियर कर सकते हैं। मैं आपको अपना फ़ोन नंबर जो है वो दे देती हूँ। अगर आपको कोई भी डाउट आता है तो आप मुझसे भी क्लियर कर सकते हैं, आप मुझसे पूछ सकते हैं। You can just do WhatsApp, आप व्हाट्सएप पे डाल सकते हैं। एग्जामिनेशन का टाइम है बेटा, और मैं चाहती हूँ कि आप अच्छे से प्रिपेयर करें। सो मेरा जो नंबर है that is eight four four seven eight eight four four seven eight two four four two four four two four four one four, two four four one four. आप इस नंबर पे मुझे व्हाट्सएप करके अपने जो भी डाउट्स हैं बेटा जी उनको पूछ सकते हैं। मुझे कोई भी दिक्कत नहीं है। आप लोग को एग्जामिनेशन टाइम पे you know थोड़ा सा अगर हेल्प हो जाएगी तो अच्छा ही रहेगा, तो आप मुझे व्हाट्सएप कर सकते हैं। प्लीज़ रेलेवेंट क्वेरीज रखिएगा, कोई भी दिक्कत है आप इस नंबर पे मुझे डाल दीजिए। And I I can say that कि अगर आप ये you know अच्छे से कर लेते हैं तो आपके लिए एग्ज़ाम में बहुत अच्छा होगा, आप जो है अच्छे से एग्ज़ाम में पढ़ पाएंगे एंड आपका कोई भी ऐसा क्वेश्चन नहीं होगा जो आपसे एग्जाम में रिजॉल्व नहीं होगा। सो गाइज ये जितना भी आपको नोट्स मैं आपको स्क्रीन पे दिखा रही हूँ, ये सारे नोट्स आपको डिस्क्रिप्शन में मिल रहे हैं। हम जितने भी लेक्चर्स लाते जाएंगे, अगर आपको लेक्चर्स पसंद आ रहे होंगे तो आप बिल्कुल कमेंट कीजिएगा, हम लेक्चर्स की फ्रीक्वेंसी को भी इंक्रीज करने की कोशिश करेंगे। अगर हमारे बच्चों को पसंद आ रहा है, कोई भी चीज़ पसंद आ रही है तो do let us know. हमारे को अच्छा लगता है कि बच्चे जो हैं हमारे को पसंद जब कर रहे हैं तो हमारे को भी बच्चों के लिए करना चाहिए। डाउट के लिए मैंने आपको बता ही दिया कि आप मेरे इस फ़ोन नंबर पे जो है पूछ सकते हैं, है ना। कोई भी डाउट आता है तो आप इस फ़ोन नंबर पे मुझसे पूछ सकते हैं। मैं आपके किसी भी चीज़ को जो है एनालाइज करूंगी एंड अगर मुझे लगेगा आपका डाउट रेलेवेंट है ज़रूर आपके डाउट को सॉल्व करूंगी। और मुझे ये भी लगता है कि अगर आप जो है मेरे इस मैराथन को, मेरे इस द्रोणाचार्य के मैराथन को भी ट्वाइस देख लेते हैं, एक बार और देख लेते हैं अच्छे से, तो आपका बिल्कुल तैयारी इतना अच्छे से हो जाएगा ना। अब believe me guys, believe me, आप ना बहुत स्माइलिंग फेस के साथ जो है ना बाहर निकलेंगे, ठीक है। तो जाते जाते एक बारी और हम रिवाइज कर लेते हैं ज़रा कि जो फोर्थ फ्लो चार्ट्स थे वो किस किस पर थे, ठीक है। फटाफट रिवाइज करते हैं, फिर क्लास को एंड करेंगे। हमारा जो फर्स्ट फ्लो चार्ट था that was based on the concepts, some computerise concepts जैसे कि टाइप्स ऑफ डेटा, वाउचर्स, है ना, ये सब हमने पढ़े थे फ्लो चार्ट नंबर वन के अंदर। फ्लो चार्ट नंबर टू के अंदर हमने पढ़ा ईआरपी के बारे में, ईआरपी के फीचर्स क्या होते हैं, उसके बेनिफिट्स क्या होते हैं, यानी कि एडवांटेजेस क्या होते हैं, है ना, ये सब हमने पढ़ा फ्लो चार्ट नंबर टू के अंदर। फ्लो चार्ट नंबर थ्री के अंदर हमने पढ़ा कि हर एक बिजनेस में बहुत सारे डिपार्टमेंट होते हैं और उन डिपार्टमेंट्स के हमने किसी के एलिमेंट्स पढ़े, किसी के हमने प्रोसेस पढ़े, किसी का ना हमने इवन मैं आपको बताती हूँ किसी किसी में तो मैंने आपको इंपॉर्टेंट भी मार्क कराया कि एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है, किसी किसी में हमने जो है उसका मीनिंग भी अच्छे से पढ़ा है। सो हमने बहुत सारे प्रोसेस मॉड्यूल्स पढ़े, हमने पढ़ा HR module, customer relationship module, financial accounting module, controlling module, ये सारे मॉड्यूल्स हमने पढ़े। और हमने कहा कि जैसे जैसे आपकी कंपनी हो, जिस प्रकार की आपकी ऑर्गेनाइजेशन हो, वो प्रकार वो प्रकार का जो है आप मॉड्यूल आप वो डिपार्टमेंट लगा सकते हैं।
लास्ट फ्लो चार्ट में हमने पढ़ा रिपोर्टिंग के बारे में, यानी कि हमने पढ़ा एमआईएस की रिपोर्ट्स, हमने पढ़ा डेटा एनालिटिक्स के बारे में, हमने पढ़ा बिजनेस इंटेलिजेंस के बारे में, एक्सबीआरएल के बारे में, XBRL is very important for the exams, हमने पढ़ा बेटा जी कंप्लायंसेस के बारे में। तो गाइस हम लोगों ने इस पूरे चैप्टर को फोर पार्ट्स में सम अप कर दिया, फोर फ्लो चार्ट में सम अप कर दिया। अब मैं आपके पास में नई वीडियो लेके आऊँगी और मैं आपको बता दूं नई वीडियो में मैं आपके लिए एक सरप्राइज़ लेके आ रही हूं। जी हाँ, अब बच्चा आपके लिए नई नेक्स्ट वाली वीडियो में मेरी तरफ से एक सरप्राइज़ आने वाला है। तो इस वीडियो के बाद जो नेक्स्ट वीडियो आने वाली है उसका फटाफट से इंतज़ार कीजिएगा। और मैं चाहती हूँ कि आप लोग जो हैं, जो मैं आपको सरप्राइज़ देने वाली हूँ ना बेटा जी, आप उस सरप्राइज़ को जो है बेटा जी आ, मुझे मुझे जो लगता है कि आप उस सरप्राइज़ को बहुत पसंद करेंगे गाइस, आप उस सरप्राइज़ को बहुत पसंद करेंगे। एंड uh, जिस दिन मैं आप जिस लेक्चर को मैं लेके आऊँगी, जो नेक्स्ट मेरा लेक्चर होगा, मैं उस लेक्चर में आपको बताऊँगी कि क्या सरप्राइज़ है गाइस आपके लिए, आपके एग्जाम्स पास आ रहे हैं और uh, मैं आपके लिए क्या कर सकती हूँ और uh, आ, क्या बोलते हैं वो मैं आपके लिए एक सरप्राइज़ के फॉर्म में ला रही हूँ। जी हाँ, और बाकी अगर आपको मुझसे कोई एक्स्ट्रा चीज़ चाहिए तो आप जो है मुझे बता सकते हैं, आप मेरे नंबर पे व्हाट्सएप कर सकते हैं, मुझे बता सकते हैं कि गाइस आप क्या चाहते हो मुझसे, है ना। आपका, आप अगर कोई भी चीज़ ऐसी चाहते हो जो कि मेरे you know मेरे अंडर आती है, या फिर मेरे को अगर लगेगा कि हाँ बच्चा बिल्कुल ठीक चीज़ मांग रहा है, तो definitely I am gonna you know show my efforts for that and I am gonna bring that content for you guys, ताकि आप खुश रहें और आप अच्छे से पढ़ाई करें और आप जो एग्ज़ाम के लिए अच्छे से प्रिपेयर हो जाए, अच्छे अच्छे मार्क्स लेके आए। And then Sonali ma'am is going to celebrate your success. चलिए गाइस, तो थैंक यू सो मच, मिलते हैं soon. Bye guys, bye everyone.